ये अपना लेक्चर नंबर सेकंड है और यूनिट नंबर फ़र्स्ट आपकी डायनेमिक्स अपन रिवीजन करवा रहे हैं, ठीक है? तो अपने पास अब ये डायनेमिक्स का Revision क्लास है और अब कल से यूनिट नंबर थर्ड अपनी जो है वो कंप्लीट हो चुकी है डायनेमिक्स में। तो अब कल से आपका जो सॉलिड स्टेट है उसका भी यूनिट नंबर फोर्थ का रिवीजन कल चालू कर दूँगा। और जो भी बच्चा है, मैं एक निवेदन करना चाहूँगा सभी बच्चों से कि सारे बच्चे आप फिजिक्स को पढ़ना स्टार्ट कर देना। आज मतलब आज का दिन है, कल का दिन और मान लो बारह तारीख। बारह तारीख तक आप और पढ़ लो मैथमेटिक्स, मैथ को पढ़ लो। उसके बाद में फिर तेरह तारीख से तो कम से कम आप मतलब फिजिक्स को पढ़ना चालू कर देना, ठीक है? क्योंकि आप दो दिन तक जैसे मान लो कि भाई थर्टीन फोर्टीन को आप सॉलिड पढ़ लो, ठीक है? सॉलिड के साथ में क्वांटम में पढ़ लो, न्यूक्लियर पढ़ लो, लेकिन सॉलिड को पहले पढ़ के रख दो और उसके बाद में फिर आप दो दिन मस्त तरीके से क्वांटम और न्यूक्लियर को पढ़ लेना, पंद्रह और सोलह को। और सत्रह को आपके एग्ज़ाम है ही, अट्ठारह का गैप है, मैं आप सॉलिड पढ़ लेना दोबारा से, ठीक है? और यहाँ पे मैं ये बताना चाहूँगा सभी बच्चों को जो भाई कई बच्चे हैं, मैं क्योंकि मैं जो डायनेमिक्स की क्लास है आ, वो मैं सुबह रिकॉर्डेड लेक्चर अपना आता है प्रीमियर में चला देता हूँ यूट्यूब पे, तो सारे बच्चे सुनेंगे ध्यान से भाई केवल डायनेमिक्स की ही क्लास आपको फ्री मिलेगी। उसके अलावा अगर आपको एल्जेब्रा है, न्यूक्लियर है, कॉम्प्लेक्स है, बाकी जो भी आपके पाँच पेपर बचे हुए हैं फिजिक्स और मैथ में, अगर आपको पढ़ने हैं तो एप्लीकेशन से आप पढ़ सकते हो, ठीक है? बस मैं एक तरीके से मैं बताना चाह रहा हूँ बच्चों को कि आप इस प्रकार से रिवीजन कर सकते हो और बाकी पेपर्स जो हैं उनकी भी Revision classes ऐसे ही अवेलेबल है, ठीक है? चलो भैया, तो प्यारे बच्चों कल हमें पहुँच गए थे और हमने अरीय वेग, ठीक है, अनुप्रस्थ वेग ये अपन ने निकाल लिया था, साथ साथ में त्वरण भी अपन ने निकाल लिया था, ठीक है, एक्सेलरेशन की भी अपन ने बात कर ली थी। तो लगभग जो दो आर्टिकल अपने थे वो अपने कंप्लीट हो गए थे, कोई दिक्कत नहीं है किसी को भी। चलो अब यहाँ पे नोट लिखा हुआ है, एक नोट को पढ़ते हैं एक बार ध्यान से। नोट में लिखा हुआ है कि जो अपने पास में साई है वो स्पर्श रेखा और प्रारंभिक रेखा के मध्य में कोण बनाता है। भैया आपने कल का डायग्राम बनाया था, उस डायग्राम में मैंने साई एंगल बनाया था, तो आपको पता था कि साई एंगल कहाँ पे बना है। अभी डायग्राम बनाएँगे, एक मिनट रुको। Angle between tangent line and initial line is called psi. Phi क्या है? स्पर्श रेखा एवं ध्रुवांतर रेखा के मध्य का कोण। Angle between tangent line and radius vector, ये वाली लाइन, ठीक है। और यहाँ पे जो P है वो क्या है? स्पर्श रेखा पर जो टेंजेंट लाइन है, स्पर्श रेखा पर ध्रुव से डाले गए लंबे की लंबाई, length of perpendicular from pole on the tangent.
ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो आराम से, सब कुछ आपको दिख रहा है। बनाए डायग्राम बना देते हैं थोड़ा सा। ये देखो, ये आपकी रही इनिशियल लाइन, प्रारंभिक रेखा, ठीक है। ये रहा आपका रेडियस वेक्टर, और इसको अपन किसके करस्पॉन्डिंग बनाते हैं, एक अपन ने यहाँ पे एक क्या बनाते हैं, कर्व, चाप, उसके रिगार्डिंग अपन यहाँ पे ये बनाते हैं। उसके अलावा फिर यहाँ पे अपन नीचे की साइड में यहाँ पे स्पर्श रेखा बनाते हैं, एक टेंजेंट लाइन अपन बनाते हैं, देखो इस प्रकार से, तो उसको स्पर्श करे कर्व को प्रकार से, ये अपन ने टेंजेंट बना दिया। तो आप यहाँ पे देखो कि ये जो आपका एंगल है, बाकी थोड़ा इसको सही बना लेना, क्योंकि ये जो अपने पास में लाइन है ना, ये इसके बिल्कुल इस सेंटर पॉइंट को इंटरसेक्ट करेगी, तो वो अपने हिसाब से आप देख लेना, ठीक है। तो यहाँ पे जो एंगल बनेगा आप देख सकते हो ये फाई बनेगा, और यहाँ पे जो एंगल बनेगा वो बनेगा अपना साई एंगल बनेगा, ठीक है। और मैंने क्या कहा, ये अपना है पोल, ये क्या है अपना पोल। तो पोल से अगर मैं टेंजेंट लाइन पर अगर परपेंडिकुलर डालता हूँ तो वो कहलाता है अपना ये वाला, और इसको मैंने नाम दिया पी, ठीक है, मतलब बीच की जो डिस्टेंस है इसको मैंने नाम दे दिया पी। अब आपको पता है ये क्या है, परपेंडिकुलर है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आप अगर साइन थीटा लगाओगे तो ये पी अपॉन में आर, साइन क्या होता है, एल ए एल अपॉन में के के ए, ठीक है, परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस, लंब बटे कर्ण, तो लंब आपके पास में ये रहा और कर्ण आपके पास में ये रहा, ठीक है, मतलब जो आपका आर है वो आपके पास में है, ठीक है। अगर मैं बड़े वाले त्रिभुज की बात करूं तो आप इसमें लगा लो, तो उसके लिए आपका ये हो गया ओ क्यू, या फिर आप यहाँ पे आप नाम दे दो, ये अपने पास पी है, हाँ तो इसको पी नाम दे दो, क्यू नाम दे दो, जो भी आपका इच्छा है। तो पी अपॉन में आर हमारे पास में क्या हो गया, साइन फाई हमारे पास में हो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे ध्यान से एक बार, तो यहाँ पे देखो सामने हमारे पास जो एंगल बन रहा था वो बन रहा था फाई, तो इसके जस्ट सामने जो एंगल बनेगा यानी कि अंदर की साइड में वो भी वो भी कितना बनेगा आपका फाई बनेगा। तो फाई एंगल के करस्पॉन्डिंग मैंने साइन फाई बनाया यहाँ पे, और मैंने यहाँ पे पी का मान निकाला। पी का मान कितना आया बताओ, आर साइन फाई। और अगर साइन में लिखना चाहूँ, देखो यहाँ पे साइन है, तो यहाँ पे साइन कितना आ जाएगा हमारे पास में, डेल्टा थीटा प्लस में फाई, क्योंकि आपको पता है अगर थोड़ा सा आप दिमाग लगाओ तो मैं आपको लेके चलूंगा टेंथ क्लास के अंदर। टेंथ क्लास में अपन ने कॉन्सेप्ट सीखा था कि अगर हमारे पास में ये जैसे ये आपका एक ट्रायंगल है, एक त्रिभुज है, ठीक है, और त्रिभुज के जो बाहर कोण बनता है, जैसे मान लो कि ये आपका कोण बना साइन, तो त्रिभुज के अंदर जो दो कोण बनेंगे ना इस साइड के अंदर, तो इन दोनों कोणों का जो आपका सम होगा वो ये बाहर के कोण के बराबर होता है। ये अपन ने पहले पढ़ लिया था, अगर आपको पता हो तो ये अपन ने टेंथ क्लास में ही पढ़ लिया है। तो प्यारे बच्चों, हमने इस डायग्राम के माध्यम से क्या सीखा, हमने यही सीखा है कि हमने जो पोल है आपका, उस पोल से हमने परपेंडिकुलर डाला है स्पर्श रेखा पर, टेंजेंट लाइन पर।
और स्पर्श रेखा की जो बीच की दूरी है, डिस्टेंस है, उसको मैंने स्मॉल पी से शो करा है और small p equal to r sine phi मेरे पास आया है और psi equal to theta plus में साई मेरे पास मान निकल के आया है, ठीक है। मोनिका सीरा जी, हितेश, विकास शर्मा, सभी को गुड इवनिंग बोल दो, गुड नाइट बोल दो, बात बराबर है। और वीडियो शो वीडियो सही नहीं आ रहा है भाई, देखो मेरी तरफ से वीडियो में कोई प्रॉब्लम नहीं है, अपनी नेट की जो क्वालिटी है उसको आप इंक्रीज कर लो, ठीक है। अब आगे चलो, मैं फटाफट थोड़ा सा मैं आगे चल लेता हूँ, ठीक है। तो ये हेडिंग जो है ये बाद में डलेगी, उससे पहले अपन पढ़ते हैं, छोटा सा टॉपिक है अपना। क्या टॉपिक है, काम आएगा आगे क्वेश्चंस के अंदर, इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा मैं ये देखो थीटा डॉट जो मेरे पास में है वो कितना है भैया, वी पी अपॉन में आर स्क्वायर। थीटा डॉट बराबर क्या है हमारे पास में, वी पी अपॉन में आर स्क्वायर, जहां थीटा डॉट कोणीय वेग है मेरे पास में एवं पी रेखीय वेग है एवं पी स्पर्श रेखा पर ध्रुव से डाले गए लंब की लंबाई है। मतलब आपको करना क्या है, आ, मतलब आपको ये प्रूफ करना है। कभी कभार एक नंबर में, दो नंबर में, डेढ़ नंबर में आपसे पूछ ले, या फिर ये इंपॉर्टेंट क्यों है भाई, theta dot is equal to VP upon में आर स्क्वायर जो है इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये बहुत सारे सवालों के अंदर डायरेक्ट अपन इसका यूज करेंगे कि भैया थीटा डॉट बराबर वीपी अपॉन में आर स्क्वायर, तो आप कहोगे सर ये कहाँ से आ गया, तो अपन इसको प्रूफ करके चलेंगे, ठीक है। तो प्यारे बच्चों अब यहाँ पे थोड़ा सा मैं इसको ऊपर करता हूँ, देखो, ठीक है, हम यहाँ पे डायग्राम बनाते हैं, जो अभी मैंने डायग्राम बनाया था उसी डायग्राम की मैं सहायता लेने वाला हूँ। देखो डायग्राम मैं यहाँ पे बनाता हूँ, एक मिनट रुको, ये अपना डायग्राम रहा, डायग्राम नीचे लाइन आपकी है, फिर मैं यहाँ पे एक करता हूँ कर्व ड्रॉ, इस प्रकार से कर्व ड्रॉ कर दिया मैंने, ठीक है। और यहाँ पे ये मैंने फिर आपका रेडियस वेक्टर जो है इसको बना दिया, ठीक है। उसके बाद में बिल्कुल आपका जो ये सेंटर लाइन है इसको टच करते हुए मैंने आपकी ये प्रारंभिक जो सॉरी टेंजेंट लाइन जो है, स्पर्श रेखा जो है उसको मैंने बना दिया। उसके बाद क्या करा मैंने, ये एंगल आपका बन गया साई बन गया, ये अपना ओ है, ये क्या हमारे पास पोल है, ठीक है। इसके बाद में आप इसको कुछ भी पॉइंट नाम दे दो, जैसे मान लो इसको मैंने नाम दे दिया पी पॉइंट नाम दे दिया, ठीक है। और इसके अलावा जैसे अब यहाँ पे ये जो हमारे पास में पोल है, इससे मैं यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करूँगा तो ये मेरे पास परपेंडिकुलर ड्रॉ हो गया है। और ये जो बीच की डिस्टेंस है इसको मैं स्मॉल पी से शो करूँगा, ठीक है। और आप जैसे इसको पी नाम दे दिया, इस पॉइंट को आप यहाँ पे इसको नाम दे दो, आप क्यू नाम दे दो, इसको आप आर नाम दे सकते हो, जो आपकी इच्छा है, ठीक है। और यहाँ पे जो ये एंगल बनेगा ये बनेगा आपका फाई, और ये अंदर का एंगल भी बनेगा आपका फाई, और यहाँ पे जो एंगल बना था वो अपना थीटा था, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो सिंपल सी बात है, मतलब अगर यहाँ पे मैं थोड़ा सा अगर दिमाग लगाऊं तो ये आपका जो पी पॉइंट है, अगर मैं पी पॉइंट के पी पॉइंट के ऊपर मैं परपेंडिकुलर डालता हूँ और परपेंडिकुलर डायरेक्शन के अंदर अगर मैं बात करता हूँ, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो आपकी वेलोसिटी रहती है वो कौन सी रहती है? वो रहती है आपकी ट्रांसवर्स वेलोसिटी। क्या रहती है? Transverse velocity. तो यहाँ पे अगर मैं इसको लिखना चाहूँ तो आर थीटा डॉट से मैं लिख सकता हूँ आराम से, बताओ। अगर मैं ट्रांसवर्स वेलोसिटी को लिखूँगा तो आर थीटा डॉट से लिख सकता हूँ। और अगर मैं नीचे के साइड में, मतलब आगे के साइड में यहाँ पे चलूँगा तो वहाँ पे कौन सी वेलोसिटी काम करती है बताओ फटाफट से, वो करती है अपनी रेडियल वेलोसिटी, ठीक है, अरीय वेग। तो इसको मैं लिखूँगा आर डॉट से, बताओ किसी को दिक्कत, ठीक है। अब यहाँ पे मैं कंपोनेंट डिवाइड करूँगा, ध्यान सुनना, मैं यहाँ पे कंपोनेंट डिवाइड करता हूँ तो हमारे पास में जो देखो अब ये क्या है, मैं इसको लिखूँगा v बराबर में, ठीक है, और ये भी मेरे, ये मेरे पास क्या है, ये मेरे पास में है, यहाँ पे u equal to होना चाहिए भाई, ये यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ, ये जो r डॉट मेरे पास में है ये क्या है, रेडियल वेलोसिटी है, और इसको मुझे u से यहाँ पे डिनोट करना चाहिए। नहीं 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 नहीं, u से डिनोट नहीं करेंगे, सॉरी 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 मिस्टेक है, u से नहीं करेंगे। देखो हम बिल्कुल यहाँ पे, अब मैं इसको u से लिख सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं कंपोनेंट जो यहाँ पे डिवाइड करने वाला हूँ, कंपोनेंट जैसे मान लो कि ये मैंने जो स्पर्श रेखा डाली थी ना, ये मैंने स्पर्श रेखा डाली है, तो मैं केवल और केवल जो कंपोनेंट डिवाइड करूँगा मैं वी के करूँगा, ठीक है, यू के मैं नहीं करूँगा। तो यहाँ पे ये मेरे पास परपेंडिकुलर है, तो परपेंडिकुलर के रेस्पेक्ट में अगर मैंने यहाँ पे कंपोनेंट तोड़ा तो ये मेरे पास क्या बन गया बताओ, ये मेरे पास बन गया v sine phi, और ये मेरा परपेंडिकुलर है और ये मेरा बेस है, तो ये क्या बन जाएगा हमारे पास में v cos phi, मतलब मैंने जो कंपोनेंट तोड़े वो मैंने v के तोड़े हैं, ठीक है। बाकी आप देख सकते हो कि परपेंडिकुलर साइड में हमारे पास में क्या है, v sin phi, और परपेंडिकुलर में आपका क्या था यहाँ पे r थीटा डॉट भी है, ठीक है। उसके बाद में हमारे पास में देखो v cos phi है, तो v cos phi के रेस्पेक्ट में आपका r डॉट भी था, तो यहाँ पे दोनों को मैंने बराबर कर दिया। बताओ किसी को दिक्कत है किसी प्रकार की? समीकरण नंबर एक मेरे पास, समीकरण नंबर दो, ठीक है। अब आपने फॉर्मूला अभी पढ़ा भी है कि मेरे पास क्या होता है, p अपॉन में r क्या होता है, साइन फाई होता है, ठीक है। तो साइन फाई बराबर क्या है, पी अपॉन का, समीकरण नंबर तीन। अब समीकरण नंबर दो और तीन को देखो आप एक बार, भाई यहाँ पे साइन फाई का मान रख दो आप, तो साइन फाई का मान कितना है, पी अपॉन का आर, we multiply में पी अपॉन का आर बराबर में आर थीटा डॉट, और थीटा डॉट बराबर कितना आ गया, वी पी अपॉन में आर स्क्वायर. बताओ ये आपको लेके आना था। तो कई बार कई बार एग्जाम में मान लो आपसे एक नंबर में डेढ़ नंबर में पूछ ले कि भैया थीटा डॉट बराबर में वी पी अपॉन में आर स्क्वायर प्रूफ करो, तो आपको करना पड़ेगा। और ये आपको अगर पूछेगा भी नहीं ना तो इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये आपके आगे काम आने वाला है जो क्वेश्चन करेंगे आप।
तो बताओ मतलब मैं तो ये चाहता हूँ कि जो डायग्राम आपने अभी ये सीखा, इस डायग्राम में मतलब थीटा कैसे बनाया, फाई कैसे बनाया, साई कैसे आया, ये we sign we कोस कैसे लिखा, आर थीटा डॉट कैसे लिखा, आर डॉट कैसे लिखा, किसी भी प्रकार की दिक्कत है तो कमेंट कर सकते हो। फटाफट कमेंट देख रहा हूँ, तीन बच्चे लाइव देख रहे हैं, तो तीन बच्चे कौन कौन देख रहे हैं कमेंट करो, इनको समझ में आया या नहीं आया तुरंत कमेंट करो। तब तक मैं आगे चलता हूँ, देख रहा हूँ भाई कमेंट, भाई या तो आप सो जाओ, ठीक है, और अगर आप ढंग से पढ़ रहे हो तो फिर आप कमेंट करो, रिप्लाई आपको करना पड़ेगा। अच्छा, बीनू मंडल जी कह रहे हैं सर आ गया समझ में, चलो भैया बढ़िया बात है। और यहाँ पे इसके अलावा जो भी देख रहा है वो आराम से कमेंट कर सकता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं आगे चलूँ, क्वेश्चन नंबर थ्री आपके पास में आ गया। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखा ध्यान से पढ़ो एक बार क्या क्वेश्चन है। किसी कण के अरीय एवं अनुप्रस्थ वेग लैम्डा आर तथा म्यू थीटा है। आपसे बोल दिया कि उसका अरीय और अनुप्रस्थ वेग जो है ये दोनों हैं। इसका पथ ज्ञात करो, इसका जो पाथ है वो ज्ञात करो और सिद्ध करो कि अरीय एवं अनुप्रस्थ त्वरण क्रम से। तो प्यारे बच्चों एक बात तो मैं आपको लिख के दे सकता हूं कि एक सवाल जो आपका बनेगा ना वो तो आपका इसी प्रकार का सवाल बनने वाला है। मतलब 99% चांस ये है कि आपको ये दे देगा कि भाई अनुप्रस्थ वेग ये है और ये अपना अरीय वेग ये है, तो आप ये दोनों का मान आपको दे रखा होगा। उसके बाद में आपसे पाथ का इक्वेशन पूछ लेगा, फिर आपसे एक्सेलरेशन पूछ लेगा। तो एक चार नंबर का सवाल तो 99% चांस है कि यही पूछा जाएगा, चार नंबर का सवाल, एक एक क्वेश्चन तो। बाकी आगे देखते हैं, और सिंपल सवाल है, करते हैं फटाफट से। तो प्यारे बच्चों आपको जो दे रखा है ना उसको लिख लो आप, मतलब आप खुद देखो ना कितना सिंपल तरीका है सोल्व करने का। मेरे हिसाब से तो एल्जेब्रा से कॉम्प्लेक्स से बहुत ही सिंपल है ये, क्योंकि वहां पे अपन फालतू दिमाग लगाते हैं, यहाँ पे सिंपल कैलकुलेशन है। अगर आप थोड़ा दिमाग से सोचो तो बस सवाल को अंडरस्टैंड करना है, और अंडरस्टैंड करने के बाद में क्या सवाल के अंदर करना है वो भी आपको समझना है ध्यान से, ठीक है। तो यहाँ पे देखो given that V R V T आपको दे रखा है, समीकरण नंबर एक और दो मैंने लिख लिया, ठीक है, बात समझ में आ गई। अब यहाँ पे we are बराबर क्या होता है, आर डॉट, आर डॉट को मैंने लिखा लैम्डा आर के बराबर, तो, तो लिखना पड़ेगा, साफ सी बात है, क्योंकि we are से मैं क्या कर सकता हूँ, अकेले we are से मैं कुछ कर भी तो नहीं सकता ना, मुझे आर डॉट लिखना पड़ेगा। अब आर डॉट को भी मैंने लिखा D R upon D T बराबर क्या लिख दिया मैंने, लैम्डा आर. समीकरण नंबर ये मैंने तीन दे दिया इसको, ठीक है। अब आप खुद दिमाग लगाना, मतलब जितने भी सवाल आपने अभी तक करे हैं उनमें थोड़ा दिमाग आप खुद भी लगाना कि यार मैं इसे we are को आर डॉट लिख रहा हूँ और उसके बाद में तो ये लिख रहा हूँ, कहते ये लिख दूंगा, ये लिख दूंगा, दोनों के अलावा अपन कुछ नहीं कर रहे हैं। और ये पता चलेगा आपको थोड़ा सा मतलब एक्सपीरियंस से। चलो थोड़ा सा मैं आगे चलता हूँ यहाँ पे। अब वी आर आपके पास में आ गया, वी टी आपके पास में, वी टी कितना है R theta dot. R theta dot को मैंने बराबर कर दिया किसके, म्यू थीटा के, और मैंने इसको कर दिया आर डी थीटा अपॉन में डी टी, इसके मैंने बराबर कर दिया। भाई हिसाब से बात है बराबर इसी के होगा। समीकरण नंबर तीन मेरे पास, समीकरण नंबर चार। अब आती है बात में कि अब यहाँ पे समीकरण नंबर तीन और चार का क्या करें। अब देखो ध्यान से, समीकरण नंबर तीन और चार का मैंने भाग लगा दिया, ठीक है। अब मैंने भाग लगाया भाई D R upon D T और अपॉन में मेरे पास में आर मेरे पास में और D theta upon D T बराबर मेरे पास ये है। अब जो कट गया, जैसे डी टी कट गया, मेरे पास बच गया डी आर अपॉन में आर डी थीटा बच ये मेरे पास बच गया, ठीक है। आर को मैं आर के पास लेके आ गया, इसको मैं इसके पास लेके आ गया, माइनस का वन अपॉन are ये आ गया, वन अपॉन का आर ये मेरे पास। अर्थात आप देख सकते हो कि यहाँ पे मतलब जो आपका पाथ का इक्वेशन है वो तो आ चुका। अब अगर मुझे सी का मान और चाहिए, यहाँ पे आप देख सकते हो कि माना कि सी वन बराबर माइनस का सी वन अपॉन में आर सी वन माइनस का लैम्डा म्यू लॉग थीटा, जो कि कण के पथ का भी समीकरण है। तो ये आपके पास में क्या आ गया, पाथ का इक्वेशन। अब प्यारे बच्चों थोड़ा सा अगर मैं और आपको डीप में बताऊं, क्योंकि Revision क्लास चल रही है, तो मैं एक छोटा सा आपको ट्रिक बता रहा हूँ। ट्रिक तो खैर क्या कहेंगे इसको, लेकिन आप जब भी देखो इस सवालों को पढ़ते हो तो आपने एक चीज़ नोट करी होगी यार आ, मैं यहाँ पे जो भी सवाल दे रखा है इसको मैं जो भी चीज़ दे रखी है उसके बराबर कर दूंगा। बराबर करने के बाद या तो मैं डिवाइड करूंगा, मोस्ट ऑफ केस में अपन डिवाइड करेंगे, ठीक है। आगे जाके अपन मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं और माइनस भी कर सकते हैं, जोड़ भी सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन 90% चांस है कि अपन डिवाइड करेंगे। डिवाइड करने के बाद में जो भी आपके पास में मतलब सेम फंक्शन है उसको सेम के पास लेके आओ, फिर उसके बाद में आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे क्या किया है, ठीक है, मतलब प्यार से इंटीग्रेशन कर दो उसका, ठीक है। चले आगे, इतना आ गया मेरे पास, ये तो आ गया आपके पास पाथ का समीकरण। अब आगे जो पूछता है वो तो और भी सिंपल, और भी सिंपल है, क्योंकि आगे आपसे पूछा है मतलब रेडियल एक्सेलरेशन और ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन। अब दोनों का फॉर्मूला आपको पता है भाई, ए आर बराबर आर डबल डॉट माइनस का आर थीटा डॉट का स्क्वायर। अब कई बच्चे क्या करते हैं, कई बच्चे क्या मतलब मोस्ट ऑफ बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, चालीस पचास परसेंट बच्चे क्या करते हैं कि वो सवाल ये जो अपना फॉर्मूला है वो उसको तो याद करते नहीं है, और जो भी कैलकुलेशन दे रखी है हाँ भाई समझ में आ गई, ठीक है ठीक है ठीक है कर लेंगे। अब जब एग्जाम में गए उनको पता है, सवाल पढ़ लिए, उनको पता है क्या करना है, सब कुछ पता है उनको, लेकिन जैसे वो लिखने बैठे तो उनको अगर ये फॉर्मूला याद नहीं होगा तो क्या करेंगे आगे, कहाँ से मान पुट करेंगे, कहाँ पे करेंगे। तो ये ये जो यहाँ पे आपका फॉर्मूला है ये आपको याद जरूर से होना चाहिए, इसमें मतलब आपको संकोच नहीं करना चाहिए किसी प्रकार का, तो ये तो आपको याद करना ही पड़ेगा, कर लो याद, ठीक है। आर डबल डॉट माइनस का आर थीटा डॉट का स्क्वायर। और याद करने का सबसे बड़ा तरीका यही है कि आप उसको बार बार ना पढ़कर सिंपल एक छोटा सा पेज बना लो इस प्रकार से, उसमें लिख लो, और जब भी डायनेमिक्स पढ़ो उनके ऊपर नजर फेर लेना, ये मतलब दो तीन दिन में आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएंगे। चलो अब यहाँ पे समीकरण नंबर तीन से भाई आपको क्या करना है, आर डबल डॉट मेरे पास में आर मतलब मुझे किस किस की जरूरत है भाई, आर आपके पास में, उसके बाद में आर डबल डॉट मैंने निकाला तो आर डबल डॉट यहाँ पे मैं आर डॉट का एक बार और डेरिवेटिव कर दूंगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, आर डॉट आ जाएगा।
ठीक है। और थीटा डॉट मेरे पास में है तो थीटा डॉट मेरे पास में है तो वो भी निकाल दूँगा। तो सारे मान आपके पास में मान रख दो भाई, सारे मान आपके पास में है, आप रख दो फटाफट से, क्या दिक्कत है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा आगे चलता हूँ, देखो भाई अब यहाँ पे पढ़ो आराम से, क्या दिक्कत है। अब यहाँ पे आपके पास देखो जो मान है आपने रख दिए, आर डबल डॉट का मान आपके पास में आ गया है, और यहाँ पे आप समीकरण नंबर पाँच से ए आर बराबर, मतलब ये तो अब बताने वाली कोई बात नहीं है इसके अंदर भाई, जो भी मान आपके पास नहीं है निकालो और निकाल के आप मान पुट करो, ए आर का मान आ गया। वैसे ए टी का फॉर्मूला है, ये ए टी का फॉर्मूला आप जानते हो, ठीक है। अब ए टी के फॉर्मूले में जिसकी रिक्वायर है, जैसे थीटा डॉट मेरे पास में है, थीटा मेरे पास डबल डॉट है, तो यह डबल डॉट निकालो। अब डबल डॉट का मतलब समझ गए होंगे ना आप, भाई टी टी के रेस्पेक्ट में आपको डबल डेरिवेटिव करना है, कर दे डबल डेरिवेटिव, ठीक है। उसके बाद में मैं थोड़ा सा और आगे चला, यहाँ पे आप देख लो मान आपके पास में आ गया, समीकरण नंबर छः में मान रख दिया, खत्म। बताओ अब इसके अंदर क्या करना है, और कुछ नहीं करना, ठीक है। और ये आपके पास में ए टी आ गया। उसके बाद में आप देखो समीकरण नंबर छः आपके पास में आ गया। समीकरण नंबर छः को पढ़ो एक बार, एक मिनट पढ़ो पूरा, उसके बाद में थोड़ा समझो, ठीक है। जहाँ तक मेरे हिसाब से आपको दिक्कत तो महसूस नहीं होनी चाहिए, बाकी अब मैं इतनी हेल्प कर पाऊंगा आपकी, ठीक है। हाँ भाई सवाल आपने पढ़ लिया होगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स आप देखो एक बार ध्यान से, क्या बोला है आपसे कि भाई एक कण आपके पास में है और एक समान कोणीय वेग। अब आप थोड़ा सा डरना मत इस चीज से, क्योंकि आपने अभी देखा मतलब एक छोटी सी डेफिनेशन मैंने लिखा रखी थी वहां पे कि भाई आपके पास में कोणीय वेग, ठीक है। तो यहाँ पे एंगुलर मोमेंटम जो है मैंने बता रखा था आपको, तो किस प्रकार उसको डिनोट करते हैं वो यहाँ पे लिख रखा है।
तो उससे आपको टेंशन नहीं लेनी है। तो सिंपल आप देखा, एक कण का एक कोणीय वेग मेरे पास में है, वक्र आर बराबर कितना दे रखा है, ए ई की पावर में थीटा में चलता है, मतलब ये आपको कर्व दे रखा है ये, ठीक है, मतलब पाथ का इक्वेशन आपको दे रखा है। अब ये देखो, सिद्ध करो कि इसका अरीय त्वरण इसकी ध्रुव से दूरी के समानुपाती होगा, ठीक है। अब आप देखो, अब सवाल की लैंग्वेज जब ऐसी आएगी तो आप क्या करोगे, मतलब आपको यहाँ पे पता ही नहीं कि करना क्या है। भाई आप खुद देखो ना एक बार, भाई जैसे आपसे क्या बोला सवाल के अंदर कि भाई एक कण मेरे पास में है, वो एक समान कोणीय वेग से वक्र आर बराबर ए ई की पावर में की पावर थीटा, मतलब ये आपको बाहर कर्व दे रखा है, ठीक है। उसके बाद आपसे बोला है कि प्रूफ करो कि इसका जो अरीय त्वरण, अब पहली बात सवाल को प्रूफ करने से पहले जो आपके पास में अरीय त्वरण है, मतलब ए आर जो है वो क्या होता है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, वो आपको पता होना चाहिए, पहली बात, पहली चीज है ये, ठीक है। तो क्या बोला आपसे कि अरीय त्वरण इसकी ध्रुव से दूरी के समानुपाती होता है। अब पहली बात तो अब ये देखो सवाल को पढ़ो सही, सवाल ने क्या बोला कि ध्रुव से दूरी। अब आप बताओ मुझे कि जब मैंने डायग्राम आपको बनवाया था इस प्रकार से, ठीक है, ये अपनी स्पर्श रेखा थी और ये मेरे पास रेखा थी मेरे पास P, मतलब ध्रुव से स्पर्श रेखा के बीच की दूरी जो है वो मेरे पास कितनी है, P, ठीक है। तो मुझे क्या करना है, इस P के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बताना है, किसको बताना है, अरीय त्वरण को, सिंपल, ठीक है। मतलब आपको ना भाई बच्चे गलती क्या करते हैं, बच्चे गलती क्या करते हैं कि बच्चे सोचते हैं कि यार इसका सॉल्यूशन कैसे होगा। अरे सॉल्यूशन को छोड़ो, सॉल्यूशन तो बाद की बात है, सॉल्यूशन तो आपको पता चलेगा प्रैक्टिस से। वो कोई, अब बच्चे क्या करते हैं, बच्चे ये भी गलती करते हैं कि जैसे एक बार उसने सॉल्यूशन देख लिया, अब सॉल्यूशन देखने के बाद वो करते क्या है कि जब दोबारा वो रिवीजन करते हैं तो वो एक्सपेक्ट करते हैं अपने आप से कि यार ये सवाल मेरे को आना चाहिए, जबकि ऐसा नहीं होगा, क्योंकि आपने केवल सवाल को समझा है, उसका जो आंसर है वो आपको मतलब अगर आप प्रैक्टिस में नहीं रखोगे ना तो वो भूल जाओगे आप, उसमें कोई डाउट नहीं है, और भूलना वाजिब है। तो आंसर कैसे हो रहा है ये तो आप छोड़ो, बात की बात है, आप पहले सवाल को तो पकड़ो ना कि सवाल क्या क्या रहा है। अब बच्चे क्या करते हैं, सवाल को पढ़ते हैं, डायरेक्ट आंसर देखते हैं, आंसर को देखा, हाँ भाई हो गया हो गया हो गया, अरे क्या हो गया। सवाल जब आप एग्जाम में जाके देखोगे और सवाल स्टार्ट कहाँ से करना है ये आपको पता नहीं चलेगा, तो फिर आप क्या करोगे सवाल के अंदर। तो ये होती है बात, ठीक है। चलो आगे चलता हूं मैं। अब फटाफट से आप देखो, तो अब यहाँ पे सवाल को करना कैसे वो देखो अब। भाई आपसे क्या बोला था, एक समान कोणीय वेग, यानी कि आपसे बोला था कि जो आपका एंगुलर वेलोसिटी है वो क्या है, कांस्टेंट है। तो मैंने सिंपल देखो यहाँ पे थीटा जो मेरे पास था उसको मैंने के कांस्टेंट ले लिया, ठीक है। अब मैंने इसका डेरिवेटिव किया, भाई डबल डेरिवेटिव करूँगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा, साफ सी बात है। भाई आर बराबर ए ई की पावर थीटा आपको क्या दे रखा है, ज़ीरो दे रखा है, साफ सी बात है, मतलब ज़ीरो थोड़ी, आर बराबर ए ई की पावर थीटा क्या दे रखा है आपको, कर्व, मतलब आपका जो पाथ है उसका इक्वेशन आपको दे रखा है। मैंने सिंपल इसका एक बार डेरिवेटिव किया, मेरे पास ये आया, मैंने इसका दो बार डेरिवेटिव किया, मेरे पास में ये आया, ठीक है। अब ए आर जो आपसे बोला था कि रेडियल वेलोसिटी जो है, वो आपसे बोला था ना कि भाई रेडियल वेलोसिटी अरीय त्वरण है, उसके ध्रुव से दूरी के समानुपाती होता है, ठीक है। तो समानुपाती वाली कहानी को तो बाद में देखो, पहले आप ये तो देखो ना कि ए आर का फॉर्मूला क्या होता है। फॉर्मूला होता है आर डबल डॉट माइनस का आर थीटा डॉट का स्क्वायर। अब आप देखो आर डबल डॉट का मान आपके पास में ये रहा, ठीक है, आर का मान आपके पास में है, थीटा का मान आपके पास में है, थीटा डॉट का मान, ठीक है। तो थीटा डॉट का मान यहाँ से निकाल लो आप, यहाँ पे रख दो आप, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो, वैसे रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये कट ही गया ना यहाँ पे, तो रखने की आवश्यकता नहीं है, तो जीरो बन गया आपका। तो ए आर का मान मेरे पास क्या आ गया, जीरो आ गया, ठीक है। अब थोड़ा सा मैं आगे चलता हूँ, आगे चले अपन। अब ए टी, ए ट्रांसपोज, अब यहाँ पे आपसे क्वेश्चन के अंदर क्या बोला था, एक बार रुको, एक मिनट रुको, क्वेश्चन में आपसे क्या बोला गया था, यहाँ पे आपसे बोला गया है अरीय त्वरण के बारे में, मतलब ए आर के बारे में आपसे पूछा गया है, जबकि यहाँ पे सवाल के अंदर उल्टा लिख रखा है, उल्टा कर रखा है इसके अंदर। A particle describe the curve with constant angular velocity, show that the radial acceleration is zero and अच्छा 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 अच्छा, आप एक बार सवाल को देखो तो ये गलत कर रखा है। कैसे? क्योंकि अगर आप इंग्लिश में पढ़ो एक बार सवाल को तो आपको समझ में आएगा। A particle describe the curve R बराबर ए की power theta with constant angular velocity, show that its radial acceleration is zero, वो अपन ने कर दिया, ठीक है। And its transverse acceleration varies as the distance from the pole, ठीक है। तो मतलब पूरा सवाल अपन ने पढ़ा नहीं और हिंदी में गलत लिख रखा है, ये हिंदी में गलत लिख रखा है। तो आपने देखा भाई उसने आपसे ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन के बारे में पूछा है, तो आप सिंपल देखो मेरे पास आ गया ए टी का फॉर्मूला आपके पास में है ही, ए टी आपके पास में ये रहा, ठीक है भाई थीटा डबल डॉट का मान ज़ीरो है ही आपके पास, ज़ीरो कर दिया। उसके बाद में आपने देखा यहाँ पे, आ, मैंने देखो यहाँ पे क्या करा, आर डॉट मेरे पास में आर डॉट का मान रख दिया मैंने, ये मेरे पास बन गया, ठीक है। अब ये मेरे पास देखो ई थीटा डॉट मेरे पास में है, ये मेरे पास क्या है देखो टू है, ए है मेरे पास में, और यहाँ पे अगर मैं ए थीटा की बात करूँ ये बन गया आर, ठीक है, थीटा डॉट स्क्वायर, तो इसको मैं मान लूँ कांस्टेंट मेरे पास में है, क्योंकि आपको पता है भैया जो एंगुलर मोमेंटम आपने थीटा लिया था वो तो वैसे कांस्टेंट था, ये कांस्टेंट हो गया, ठीक है भाई, टू भी कांस्टेंट है, के भी कांस्टेंट है, ठीक है। अब आर मेरे पास है भाई, आर मेरे पास है तो आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ गया, मतलब जब आप ये प्रोपोर्शनल का चिन्ह हटाओगे तो टू के स्क्वायर मेरे पास कांस्टेंट आएगा निकल के। सिंपल सी बात है कि ए टी मेरे पास आर के प्रोपोर्शनल हो गया, जो कि आपसे सवाल ने पूछा था, जो कि आपसे सवाल में पूछा गया था, ठीक है, बात समझ में आ गई। अब यहाँ पे देखो अगला सवाल देखते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है। आराम से, मतलब थोड़ा सा क्या है, देखो मेरी बात सुनो, डायनेमिक्स में जल्दीबाजी मत करो। एक तो क्या है कि थोड़ा सा अपने आप पर विश्वास रखो। विश्वास का मतलब ये है कि आ, मतलब सबसे बड़ी बात है कि सबसे पहले तो आप अपने आप को कंपेयर मत करो किसी से भी, क्योंकि अब जब एग्जाम टाइम में आप कंपेयर करते हो अपने आप को किसी दूसरे से, ठीक है भाई उसने पढ़ लिया, उसने पढ़ लिया, उसने पढ़ लिया, तो फिर क्या होता है कि उस कंडीशन में आप है ना पढ़ाई भी नहीं करते और आपके मन में तनाव आ जाता है, और तनाव के चक्कर में फिर जो आप पढ़ना चाहते हो वो भी आप नहीं पढ़ पाते। मेन बात ये होती है, इसलिए थोड़ा सा आप धैर्य बनाए रखें। और कई बार होता है ना, आप अगर थोड़ा सा थोड़ा नोट करो, एक चीज़ नोट करो कि एग्जाम टाइम में जैसे पाँच दिन आपके पास में है, ठीक है, और पाँच दिन पहले आप सोच रहे हो कि यार डायनेमिक्स में मैंने कुछ नहीं पढ़ा, कॉम्प्लेक्स में कुछ नहीं पढ़ा, एलजेब्रा में कुछ नहीं पढ़ा, ठीक है, अब कैसे पढ़ूंगा, ठीक है, अब पाँच दिन बचे हैं अब तो क्या ही पढ़ेंगे, छोड़ो इसको, कुछ नहीं पढ़ते हैं। लेकिन आप सोचो अगर आपके पास पाँच दिन है और अभी भी पाँच दिन है, अगर जनरली मोस्टली देखा जाए तो पाँच दिन बचे हुए हैं, तो अब बच्चे बहुत सारे सोच रहे होंगे कि यार मतलब क्या करें, अभी तो एग्जाम मैंने कुछ पढ़ा नहीं है, कुछ तैयारी मेरी है नहीं, तो उस कंडीशन में बच्चे छोड़ देते हैं, क्विट कर देते हैं, बोले यार देखा जाएगा लास्ट टाइम पे आए, मतलब सारथी पढ़ के चल जाऊंगा एक दिन में और देख लेंगे पास होंगे तो ठीक है, नहीं तो जयराम जी की। लेकिन आप गलती कर रहे हो उस जगह पे, गलती कर रहे हो आप, क्योंकि लास्ट पाँच दिन में ही ओरिजिनल पढ़ाई होती है। अगर आप रियलिटी की बात करो ना तो रियलिटी में लास्ट पाँच दिन में ही पढ़ाई होती है, चाहे पढ़ने वाले बच्चे होते हैं ना वो भी लास्ट पाँच दिन में पढ़ाई करते हैं।
बात समझ में आ रही है? तो लास्ट पाँच दिन में भी आप बहुत अच्छा स्कोर खड़ा कर सकते हो आप। लेकिन वो है कि आपको कॉन्फिडेंस रहना चाहिए भाई कि भाई आप एक शेड्यूल बनाओ, मतलब अपने हिसाब से बेस्ट शेड्यूल बनाओ कि भाई आपको कितनी देर आपको मैथ पढ़नी है, कितने फिजिक्स पढ़नी है। तो रेगुलर आप पाँच दिन लगातार कुछ पढ़ोगे ना, तो पाँच दिन में आप इतना तो पढ़ दोगे कि आप पास मतलब गारंटीड हो सकते हो। लेकिन वही बात है ना, फिर लास्ट टाइम पे बच्चे घबरा जाते हैं, फिर जो भी है वो नहीं कर पाते, ये बात है। तो अब ये सवाल पढ़ें अपना अगला। अब सवाल को देखो एक बार, सवाल आपसे क्या बोल रहा है, मतलब आपको देखो ज्यादा भी इसकी लैंग्वेज मत घुसना, मतलब जो आपकी काम की चीजें हैं और वो काम की चीजें आपको पता लगने लग जाएगी जब आप दस सवाल कर लोगे, पाँच सवाल कर लोगे, आपको खुद को पता लग जाएगा भाई इसमें काम का क्या है। देखो अब एक कण समान कोणिक सर्पिल, छोड़ो उसको, आर बराबर क्या है, ए ई की पावर थीटा। अब ये हमारे काम की चीज है तो हमने इसको लिख लिया। इस प्रकार गतिमान है कि इसका अरीय त्वरण शून्य हो, मतलब इसका जो ए आर है वो क्या है, जीरो हो। सिद्ध करो कि कोणीय वेग यानी कि जो आपका थीटा है, कोणीय वेग है वो अचर होगा, मतलब इसको आपको कांस्टेंट प्रूफ करना है, ठीक है, तथा उसके वेग एवं त्वरण में से प्रत्येक का परिमाण आर के समानुपाती होगा। और आपका जो यहाँ पे वेग आएगा, ठीक है, और एक्सेलरेशन आएगा, उसमें से प्रत्येक का परिमाण यानी कि उसका मैग्नीट्यूड है वो आर है, जो आपके पास में पोल से और वो बीच की जो डिस्टेंस है जिसको आप पी नाम दे रहे थे, आप उसको आर दे सकते हो, तो वो जो डिस्टेंस आपके पास में है उसके डायरेक्टली समानुपाती होगी, ठीक है। भाई इंग्लिश मीडियम वाले पढ़ लो एक बार। तो आपको काम की चीज जो जो लगी मैंने यहाँ पे लिखी है आराम से। अब सवाल को देखना स्टेप बाय स्टेप आप कैसे करते हो। ए पार्टिकल डिस्क्राइब एंगुलर, ठीक है, एंगुल एंगुलरियम इक्वी एंगुलरियम spiral r equal to a की power theta in such a manner that its acceleration has no radius component, prove that its angular velocity is constant and that the magnitude of its velocity and acceleration is each pro-, proportional to r, मतलब r के आपको डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बताना है, ठीक है। देखते हैं क्या होगा सिंपल तरीके से। आपको पाथ का इक्वेशन दे रखा है, ठीक है, आपसे बोला है कि ए आर का जो मान है वो जीरो होगा, ठीक है, तो मैंने अब ए आर का मान जीरो करा, ए आर का फॉर्मूला ये होता है, मैंने उसको जीरो के बराबर कर दिया। अब आर डबल डॉट बराबर क्या आया गया, यहाँ पे आर थीटा डॉट का स्क्वायर, समीकरण नंबर तीन आपके पास में है।
ठीक है, बात समझ में आ रही है आपको? अब देखो आर बराबर आपको ए ई की पावर थीटा दिया हुआ है, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान सुन लेना आप कान खोलकर, आपका सवाल करने का जो तरीका है वो बदलना चाहिए। आप कैसे देखो, जैसे मान लीजिए कि अब आपके पास में मतलब आर डबल डॉट बराबर क्या आ गया, आर थीटा डॉट का स्क्वायर। आपके पास आर डबल डॉट भी है, ठीक है, कोशिश करना आर डबल डॉट आपके पास में है, आर बराबर आपके पास में ए ई की पावर थीटा है, तो आप कोशिश करो कि मेरे पास आर डॉट भी हो, ठीक है। फिर आप कोशिश करो कि मेरे पास थीटा डॉट भी हो। ये सारे मान अगर आपके पास में होंगे ना तो आप अपने अकॉर्डिंग जो फॉर्मूले हैं उनमें वैल्यूज को पुट कर सकते हो। अब मैंने क्या करा, देखो आर हमारे पास में सिंपल, मैंने आर डॉट निकाला, ठीक है, ये मेरे पास कितना आ गया आर, ये मेरे पास डॉट आ गया, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद यहाँ पे मैंने देखा कि आर डबल डॉट मेरे पास में है, ठीक है, आर डबल डॉट मेरे पास में है तो आर डबल डॉट का मान भी यहाँ पे मेरे पास कितना है, आर थीटा डॉट का स्क्वायर मेरे पास में है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखोगे ये मेरे पास कितना आ गया, आर डबल डॉट बराबर में आर थीटा डॉट का स्क्वायर बराबर प्लस में मेरे पास आर थीटा डबल डॉट। अब बताओ ये मेरे पास आर डबल डॉट का मान आ गया और एक मेरे पास आर डबल डॉट का मान आ गया, मैंने दोनों को आपस में बराबर कर दिया, मैंने दोनों को आपस में बराबर कर दिया, कर दिया। और मेरे पास क्या आ गया देखो, ये आर थीटा डबल डॉट, ठीक है, ये मेरे पास आ गया, कैंसिल हो गया, बराबर में जीरो क्या, जीरो आ गया। और थीटा डबल डॉट मेरे पास कितना आ गया, कांस्टेंट आ गया। बताओ तो पहला जो सवाल आपका था कि जो थीटा डॉट मेरे पास में है, यानी कि आ, जो आपका कोणीय वेग था उसको आपको कांस्टेंट प्रूफ करना था, वो आपने कर दिया। अब एक बच्चा खड़ा होता है और उसका सिंपल सा सवाल ये आता है कि सर आप एक बात बताओ, आ, जैसे मान लीजिए कि अब ये मैंने थीटा डॉट लिखा, ठीक है, इसका मतलब ये है कि भाई थीटा डी थीटा बराबर डी टी, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे आपको एक बात और नोट करनी पड़ेगी कि जब यहाँ पे क्वेश्चन आप पढ़ोगे ना तो आप ये चीज़ नोट करना कि जैसे अब यहाँ पे मैंने आ, जैसे आर बराबर है ए ई की पावर थीटा, ठीक है, तो अब यहाँ पे बच्चे सोच रहे हैं कि सर हम इसका डेरिवेटिव करेंगे वो किसके रेस्पेक्ट में करेंगे, भाई यहाँ पे कोई टाइम का तो कोई कंपोनेंट दिख नहीं रहा हमें, भाई टाइम का कोई कंपोनेंट हमारे पास नहीं है। लेकिन प्यारे बच्चों आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जो टाइम के रेस्पेक्ट में भाई D T upon D T है, तो डी टी यानी कि टाइम के रेस्पेक्ट में कौन से कंपोनेंट में बदलाव आ रहा है, तो आप ये देखना उस सवाल के अंदर। तो इस सवाल में आप देखोगे ध्यान से तो आपको जो कंपोनेंट मिलेगा ना, जो वेरी कर रहा है, वो मिलेगा आपको थीटा। तो मैंने क्या कर रहा हूँ देखो यहाँ पे थीटा का ही मैं यहाँ पे देखो डेरिवेटिव कर रहा हूँ और थीटा का ही यहाँ पे मान चेंज हो रहा है, बाकी ए आर सब कुछ सेम है। आप देख लो इसके अंदर कोई दिक्कत होता आपको।
ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। अब उसके बाद, अब उसके बाद उसने क्या कहा था कि जो एक्सेलरेशन का कंपोनेंट है ना वो आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अब करते हैं भाई, आपको देखो डायरेक्ट तो नहीं आएगा कुछ भी, डायरेक्ट कुछ भी नहीं आएगा। आप क्या करो भैया, आप फॉर्मूला जानते हो किसका, एटी का, एटी मैंने लिखा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो टू आर मेरे पास में है, मैंने यहाँ पे क्या करा देखो थीटा डॉट मेरे पास में है भाई, आर डॉट मेरे पास में है, आर डॉट का मान आपके पास में है कितना है देखो ये रहा आर थीटा डॉट मेरे पास, तो मैंने रख दिया R theta dot theta dot, मेरे पास दो थीटा हो गए यहाँ पे, प्लस में मेरे पास क्या है यहाँ पे आर थीटा डबल डॉट का मान कितना है मेरे पास जीरो है, तो ये जीरो हो गया, ठीक है। इसका मतलब है कि ए टी बराबर मेरे पास कितना हो गया टू आर थीटा डॉट का स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब वही बात आपने देखो यहाँ पे थीटा डॉट जो उसको कांस्टेंट प्रूव कर दिया था, टू कांस्टेंट है, आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ये हुआ या नहीं हुआ, आप खुद देख सकते हो ना आराम से, क्या दिक्कत है। तो ये तो बातें ऐसी है कि जो मतलब आपको ज़्यादा दिक्कत करेंगी नहीं, ठीक है। आप अगर डायरेक्ट लिखना चाहो तो डायरेक्ट भी लिख सकते हो आराम से। देखो ए टी बराबर आपके पास में क्या आएगा टू के स्क्वायर आर, क्योंकि जहाँ पे आपने थीटा डॉट जो है उसको पहले के प्रूफ कर दिया ना, करके आए हो आप, ठीक है। और यहाँ पे ए बराबर देखो, अब मेरी बात को ध्यान से सुन लेना कान खोलकर, ज़्यादा भी इंटेलिजेंट बनने की कोशिश बिल्कुल मत करना, होशियार बनने की कोशिश मत करना, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो सुनो ध्यान से, अंडर रूट में भाई ए बराबर, ए का मतलब है कि यहाँ पे त्वरण, ओनली त्वरण, ओनली एक्सेलरेशन। लेकिन अगर मैं यहाँ पे लिख दूंगा ए टी, मैं लिख दूंगा ए आर, उस कंडीशन में ये हो गया आपका ट्रांसवर्स, ये होगा आपका रेडियल, ये हो गया आपका अनुप्रस्थ और ये आपका हो गया अरीय, अरीय त्वरण और अनुप्रस्थ त्वरण, ए टी और ए आर, ठीक है। लेकिन अगर आपसे सिंपल सिंपल बोलेगा कि भैया मुझे केवल ए चाहिए, मतलब केवल त्वरण की बात करेगा, ना तो ए टी के बारे में बोले ना ए आर के बारे में, उस कंडीशन में हमें ए बराबर ये फॉर्मूला काम में लेना पड़ेगा, ये फॉर्मूला काम में लेना पड़ेगा, सिंपल सी बात। तो यहाँ पे सिंपल मैंने कर दिया इसको भाई ए स्क्वायर आर प्लस में ए स्क्वायर टी बराबर में अंडर रूट में जीरो प्लस में two K square R square मैंने कर दिया, और ए बराबर में टू के स्क्वायर आर और ए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आर के हो गया, ठीक है। उसके बाद में आपसे क्या बोला था, उसके बाद में आपसे बोला था कि जो वेग हमारे पास में वो भी आर के बराबर है, तो आर वी आर बराबर कितना है मेरे पास, R dot R theta dot R K, ठीक है। और वी आर बराबर आर के हो गया, वी टी बराबर भी आर के हो गया, तो उनका मान रखो वी बराबर क्या होगा। वैसे ही जैसे मैंने यहाँ पे ए का मान लिखा, तो ए का जैसे मान यहाँ पे लिखा मैंने ए स्क्वायर आर प्लस में ए स्क्वायर टी, वैसे मैं वी का लिख दूंगा, वी बराबर में under root V square R plus में वी स्क्वायर टी, दोनों का मान आपके पास में है, मैंने मान पुट करा, मान पुट करने के बाद देखा गया यहाँ पे आराम से कि we directly proportional किसके है, आर के है।
ठीक है, तो मतलब आपने ए को भी और वी को भी। अब देखो एक बार मैं आपको थोड़ा सा मतलब ये आप थोड़ा दिमाग लगाओ तो आप खुद सोचो कि आपको सवाल में क्या था, मतलब आंसर में कुछ भी नहीं था, एक परसेंट भी कुछ नहीं है, लेकिन सवाल को जब आपने पढ़ा तो आपका दिमाग चकरा गया कि यार इसमें करना क्या है। जब आपने सवाल को देखा तो आपने सोचा कि यार वास्तव में यार इसमें करना क्या है, मेरा तो दिमाग नहीं चल रहा बिल्कुल भी इसके अंदर, तो वो वाली बात है। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, चलो आगे हो गया सवाल। उसके बाद आता है अपना एट्थ नंबर का सवाल। ठीक है, आराम सवाल करेंगे, मतलब जितने भी सवाल हो सकते हैं ना अपन सारे सवाल डिस्कस करेंगे, क्योंकि देखो डिस्कस करने से क्या होगा कि आपके दिमाग में भी बढ़िया बढ़िया कॉन्सेप्ट जाएँगे अंदर, ताज़ा कॉन्सेप्ट जाएँगे, तो आपको एग्जाम के लिए फ्रेश रहेंगे सारे कॉन्सेप्ट। तो जितने भी कॉन्सेप्ट मैं बता रहा हूँ बहुत ही आराम से बता रहा हूँ। तो अभी तक हमने जितने भी कॉन्सेप्ट सीखे हैं उसमें आप थोड़ा ध्यान देना कि भैया हमने देखो वी आर के बारे में सीखा, वी टी के बारे में सीखा, ए आर के बारे में सीखा और ए टी के बारे में सीखा। अब दोनों को मैं मिला दूँगा तो ये मेरे पास सिंपल वी बन जाएगा, मैं दोनों को मिला दूँगा तो मेरे पास ये ए बन जाएगा। ठीक है, बहुत सारे सवालों में केवल वी के बारे में बात करेगा, कई बार सिंपल ए के बारे में बात करेगा। तो उस कंडीशन में क्या करना है आपको, मतलब वी आर और वी टी का जो फॉर्मूला है, कौन सा वाला, अंडर रूट में वी स्क्वायर टी और वी स्क्वायर आर वाला फॉर्मूला काम में लेना है। वैसे ए का हो गया। उसके अलावा देखो यहाँ पे आपको वी आर का, वी टी का, ए आर का, ए टी का जितने भी फॉर्मूले हैं सारे फॉर्मूले आपको याद रहने चाहिए बाकायदा, बढ़िया ट्रिक के साथ में, बढ़िया डायग्राम के साथ में, जितने भी डायग्राम मैंने बनवाए हैं सभी डायग्राम के साथ में आपको याद होना चाहिए। ठीक है, आप जितने भी सवाल अपन कर रहे हैं ना उन सभी सवालों में हमें डायग्राम की कोई भी रिक्वायरमेंट महसूस नहीं हो रही है। मतलब आपकी जो यूनिट नंबर फर्स्ट है ना, यूनिट नंबर फर्स्ट में आपको कोई भी डायग्राम देखने को नहीं मिलेगा, कोई भी डायग्राम मतलब देखने को मिलेगा तो बता देंगे, बना देंगे डायग्राम, ऐसी बात नहीं है, लेकिन मोस्टली अपन बिना डायग्राम के भी यहाँ सवाल कर सकते हैं। ठीक है, डायग्राम बनाना कोई जरूरत नहीं है यहाँ पे, ये बात है। ठीक है, क्योंकि डायग्राम की रिक्वायरमेंट होगी तो बना देंगे, नहीं तो कोई बात नहीं। चलो भैया, अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर जो एट आपका है उसको देख लेते हैं अपन। अब क्वेश्चन नंबर एट है, आपको बुक में से देखना पड़ेगा, पेज नंबर आपका ट्वेंटी नाइन है, खोल लेते हैं फटाफट से। तो पेज नंबर ट्वेंटी नाइन अपन खोल लेते हैं और फटाफट आप भी देख लो अपनी बुक में। सभी के पास में अपनी अपनी बुकें होनी चाहिए। ठीक है, सभी के पास में अपनी अपनी बुक होनी चाहिए और उस बुक में अपने आंसर देखो बढ़िया तरीके से। मैं एक बार चेक करता हूँ सवाल को कि यहाँ पे क्या बुक है ना मेरे पास नई वाली है और ये मैंने पुराने वाली के हिसाब से लिख दिया मेरे हिसाब से, तो उस कंडीशन में थोड़ा सा क्वेश्चन अलग अलग देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, मैं एक बार इसका आंसर देख के पता लगाता हूँ कि सवाल कौन सा है।
एक मिनट रुको भैया, सवाल का पता लगाने दो मुझे। यार यहाँ पे सवालों में दिक्कत आएगी यार, क्योंकि इसकी सीक्वेंस जो लिख रखी है ना वो मतलब अटपटे लिख रखी है, और यहाँ पे इस प्रकार से तो मेरे हिसाब से आपको देखने में प्रॉब्लम आ रही होगी फिर तो। जैसा मेरे को सवाल ही नहीं मिल रहा, सवाल कौन सा ही है। वैसे तो बुक का ही क्वेश्चन है, सीन बुक के पेज नंबर ट्वेंटी नाइन लिख रखा है। मेरे को दूसरी बुक निकालनी पड़ेगी, ठीक है, एक मिनट रुको, बुक निकालता हूँ।
हाँ भाई तो यहाँ पे सवाल तो मिल गया है, कोई दिक्कत नहीं है। और एक काम करना है यार, थोड़ा सा मॉडिफाई कर लेना, क्योंकि जो पहले पुरानी वाली बुक थी ना, उस बुक के अंदर तो पेज नंबर ट्वेंटी नाइन पे ही है। और जो नई वाली बुक है ना, क्योंकि मैं उम्मीद करता हूँ कि जो बच्चे परचेज करे होंगे वो नई वाली बुक की परचेज करे होंगे, क्योंकि मेरे पास जो थी ना वो ज़्यादा पुरानी थी, ठीक है। ये पेज नंबर आपका थर्टी वन है, ठीक है, पेज नंबर थर्टी वन है आपका, उसको थोड़ा कर लेना, करेक्शन कर लेना आप। और पेज नंबर थर्टी वन पे आपको क्वेश्चन नंबर एट देखने को मिलेगा, ठीक है। आपके पास बुक होगी, उम्मीद करता हूँ कि आप वहाँ से क्वेश्चन को पढ़ सकते हो आराम से, ठीक है। आप अपने पास बुक रखना और बुक मैं यहाँ पे बार बार क्वेश्चन दिखाऊंगा नहीं आपको, अभी Revision क्लास में मैं क्वेश्चन नहीं दिखाऊंगा आपको। आप अपनी बुक में निकालो फटाफट से, क्वेश्चन नंबर एट है, पेज नंबर इकतीस है। सवाल पढ़ रहा हूँ, एक बार देख लेना आप। सवाल है कि एक बिंदु P किसी वक्र में अचर वेग चलता है। अब आपने सवाल को देखा, सवाल में क्या बोला आपसे? अगर आपने थोड़ा सा सवाल की लैंग्वेज को समझा हो तो सवाल ने आपसे बोला है अचर वेग। तो आप एक बात बताओ, आपने वी तो दो प्रकार के पढ़े हैं भाई, वी आर भी पढ़ा है, वी टी भी पढ़ा है, तो कौन सा यूज करेंगे? इस कंडीशन में हमें दोनों यूज करने पड़ेंगे। इसका मतलब है कि जो हमारे पास वी है वो ये दोनों का क्या है, कांस्टेंट है। बात समझ में आ गई? तो आपसे बोला है कि भाई वी आपके पास कांस्टेंट है और इसका किसी दिए हुए स्थिर बिंदु O के सापेक्ष में कोणीय वेग इसकी O से दूरी का व्युत्क्रमानुपाती है, तो सिद्ध करो कि वक्र एक समान कोणिक सर्पिल है, मतलब इक्वी एंगुलर स्पाइरल आपको प्रूफ करना है, ठीक है। और ये वी आपको कांस्टेंट दे रखा है और इसके साथ साथ में जो आपका कोणीय वेग है, मतलब जो आपका थीटा है, जो मतलब आपका थीटा डॉट है, वो मेरे पास क्या है, कोणीय वेग है। ये कोणीय वेग है वो ओ से दूरी का क्या है, व्युत्क्रमानुपाती है, मतलब ये कह दो आपकी वन अपॉन are के ये इस प्रकार दिया हुआ है, ठीक है। सवाल को सोल्व करते हैं अपन आराम से। ये अपन दिया हुआ है v बराबर, मैंने इसका स्क्वायर कर दिया तो मेरे पास ये दोनों मान आ गए, समीकरण नंबर एक मेरे पास आ गया, ठीक है। उसके बाद मैंने देखा यहाँ पे कि वी आर और वी टी का जो मान है आप जानते हो क्या होता है, ये भी है वी आर और वी टी का मान मेरे पास है दोनों के, ठीक है। सवाल ने बोला है आपसे कि भाई थीटा डॉट जो मेरे पास है वो वन अपॉन are के डायरेक्टली इन प्रोपोर्शनल होगा। तो यहाँ पे मैंने थीटा डॉट को यहाँ पे समान चिन्ह उठाया, के मेरे पास आएगा, समीकरण नंबर दो मेरे पास है। भाई वी आर है मेरे पास में, वी टी मेरे पास में है, ठीक है, और यहाँ पे थीटा डॉट मेरे पास में है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि वी टी में जब मैंने मान रखा ना भाई, आर का मान आपके पास में है, आर डॉट में यहाँ पे, अब थीटा डॉट मेरे पास में के अपन में आर, तो के अपन आर का मान रख दिया, आर से आर गया, के मेरे पास आ गया, मतलब वी टी भी मेरे पास कॉन्स्टेंट आ गया। भाई वी टी मेरे पास क्या आ गया, कॉन्स्टेंट आ गया, ठीक है। अब समीकरण नंबर एक से भाई वी टी का मान मैंने मान रखा, आर डॉट का square K square C square, R dot मैंने रखा यहाँ पे, तो ये मेरे पास कितना आ गया, अंडर रूट में सी स्क्वायर माइनस के स्क्वायर, समीकरण नंबर तीन आ गया। अब समीकरण नंबर तीन में मैंने दो का भाग लगाया, भाग लगा दिया, भाग लगाने से क्या हुआ देखो, भाग लगाया, हट गया D T, D R upon D theta, R R lambda, D R upon में आर बराबर में लैम्डा डी डी थीटा, और हमारे पास समाकलन करने पर लोग आर बराबर में लैम्डा थीटा प्लस में म्यू, आर बराबर में ई लैम्डा थीटा प्लस में म्यू। अब ये कैसे आया, समाकलन करने के बाद में आया। और आपसे क्या बोला था लास्ट में कि हमारे पास में जो आर का मान आना चाहिए वो कितना आना चाहिए, आर बराबर में आना चाहिए म्यू ई की बार लैम्डा थीटा। मतलब ये समान कोणिक जो सर्पिल है, इक्वी एंगुलर स्पाइरल है, उसका एक फॉर्मूला होता है आर बराबर ई म्यू ई की पावर थीटा। अब एक बात बताओ, अब एक बात बताओ मुझे, इस सवाल को जब मैंने पढ़ा, आपको पता है कि सवाल को पढ़ने के बाद बहुत कम ऐसे बच्चे होंगे जिसको सवाल समझ में आया होगा। पहली बात, हमने सवाल को पढ़ा, उसने जो भी बोला भाई we constant है मैंने मान लिया, थीटा डॉट जो मेरे पास में है वो वन अपॉन आर के डायरेक्ट पर्पज ने मान लिया। उसके बाद का जो प्रोसेस है ना वो भी एक इम्पोर्टेंट प्रोसेस है कि भाई वी का मान आपको पता होना चाहिए, भाई वी में कौन कौन है, वी टी भी है, वी आर भी है, तो दोनों का मान निकाला। उसके बाद में फिर आपने समीकरण नंबर जो आर डॉट निकाला, फिर अपन ने भाग लगाया। तो मतलब ये आपने देखा कि जो प्रोसेस अपन ने करी है, ये प्रोसेस भी कोई मतलब ऐसे नहीं है कि ये फिक्स प्रोसेस है, ये आपको हर एक सवाल के हिसाब से करनी है। तो सोचो ये बात भी बहुत बड़ी बात है कि आप हर सवाल को हर कंडीशन से चेंज करोगे तो वो भी एक बड़ी बात है, ठीक है। आगे चलें अपन, चलो भैया आगे चलते हैं अपन फटाफट से। अब मैं थोड़ा सा आगे चलता हूँ, अब देखो सवाल बढ़ते जा रहे हैं आगे, वैसे वैसे सवालों का जो लेवल है वो भी बढ़िया होगा, ऐसी बात नहीं है। अब क्वेश्चन नंबर नाइन है, क्वेश्चन नंबर नाइन आपका वही है, तो आप उसको देख लो एक बार, और मैं क्वेश्चन का सीक्वेंस भी देख लूँगा एक बार, क्योंकि क्योंकि बुक के हिसाब से क्या है कि क्वेश्चन का सीक्वेंस भी जो है वो भी चेंज हो जाता है। बिल्कुल सही है, क्वेश्चन नंबर नाइन आपका बिल्कुल सेम है, कोई दिक्कत नहीं है। और आप इसमें इसको कर दो पेज नंबर थर्टी वन कर दो इसको, ठीक है भाई। अगर पुरानी बुक है तो ट्वेंटी नाइन पे देख लेना, और अगर नई बुक है तो थर्टी वन पे देख लेना, बस दोनों में एक ही मिलेगा। अब सवाल क्या है भैया, सवाल ये है कि एक एक कण है, ठीक है, मतलब मैं क्या है सवाल को साथ साथ लिखता जाता हूँ बढ़िया तरीके से, और आपके पास बुक नहीं है इसका मतलब आपने डायनेमिक्स की तैयारी बढ़िया तरीके से नहीं करी है। डायनेमिक्स के लिए बुक ले आना, नहीं आई तो भी। तो भी मैंने क्या कहा आपसे कि मेरे पास एक कण वृत्त, वृत्त का आर बराबर मेरे पास इक्वेशन दे रखी है टू ए कोस थीटा के अनुदिश इस प्रकार गमन करता है कि मूल बिंदु की ओर इसका त्वरण है वो सदैव शून्य होता है। अब प्यारे बच्चों आपको पता है ए के बारे में बोला है, मतलब ए क्या होता है, ए टी प्लस में ए आर, इसे क्या बोला है जीरो, ये हमेशा क्या होगा जीरो के बराबर होगा, ठीक है। यहाँ पे इसका स्क्वायर भी तो करो, ठीक है, तो ये हमेशा जीरो के बराबर होगा। तो सिद्ध करो, तो आपको सिद्ध करना है, मतलब आपको प्रूफ करने के लिए दे दिया उसने कि डी टू थीटा अपॉन में D T square is equal to minus का टू, ठीक है, कॉट और डी थीटा अपॉन में डी टी का होल स्क्वायर। अब आप में से बहुत सारे बच्चे क्या है कि लगभग सेवेंटी परसेंट बच्चे जो है ना इससे आंसर को दे के घबरा जाते हैं। वो सोचेंगे यार इसको करेंगे कैसे, इसको करेंगे कैसे। अरे यार साफ सी बात है कि इसको करने की सिंपल सी बात है, क्या दिक्कत है इसके अंदर बताओ भाई, इसमें क्या दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं मेरे हिसाब से तो। आगे चलें अपन, अब देखते हैं कैसे करते हैं इसको। देखो भाई प्रश्न अनुसार, प्रश्न ने क्या बोला आपसे कि हमारे पास में देखो ए स्क्वायर टी मेरे पास में और ए स्क्वायर are मेरे पास में, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों प्रकार का जो आपका त्वरण है यानी कि ए का जो मान है वो आपके पास में जीरो आपको दे रखा है, और इंग्लिश में पढ़ लो एक बार, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इंग्लिश में पढ़ लेना, सेम कहानी है, दोनों में यही बात बोली है आपसे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो ए है वो दो प्रकार से, मतलब ए स्क्वायर टी प्लस में ए स्क्वायर are बराबर में जीरो, यानी कि आपका जो ए आर जो है वो भी जीरो है और आपका ए टी है वो भी आपका जीरो है, मतलब दोनों आपके जीरो हैं। तो भैया ए आर बराबर जीरो आपको दे रखा है, ए आर का फॉर्मूला आपको पता है, ये फॉर्मूला होता है बराबर मैंने जीरो के किया, बराबर किया, समीकरण नंबर एक मेरे पास में। आर बराबर आपको फॉर्मूला दे रखा है two A cos theta, R dot मैंने निकाला, आर डबल डॉट मैंने निकाला, समीकरण नंबर एक से दोनों को बराबर कर दिया। बराबर करने के बाद में यहाँ पे देखो मैंने क्या करा, थीटा डबल डॉट निकाला, थीटा डबल डॉट का सिंपल मान देखो कितना आया, थीटा डबल डॉट का मेरे पास मान आ गया, ये आ गया, ठीक है, मतलब माइनस फोर ये कट गया, टू कोस साइन हमारे पास माइनस थीटा डॉट। अब देखो इसको आप खोल के लिख दो, थीटा डबल डॉट का मान क्या होता है, डी टू अपॉन में थीटा अपॉन डी टी माइनस का cos upon sine cot theta, और ये मेरे पास थीटा डॉट क्या हो गया मेरे पास d theta upon d T का होल स्क्वायर। बताओ ये अपना आंसर था।
ये अपना आंसर था। लेकिन अब आपको सवाल को समझना कैसे है, करना कैसे है? भाई आप थोड़ा सवाल को समझ करोगे तो कैसे करोगे? भाई आपके पास में ए आर भी था और ए टी भी था, लेकिन मैंने थोड़ा अगर आप दिमाग लगाओ तो ए आर को ही क्यों लिया? मैंने ए आर को इसलिए लिया क्योंकि ए आर के अंदर क्या है कि आर डबल डॉट, ठीक है, और मेरे पास आर थीटा डॉट मेरे पास में है, तो मैंने ले लिया। लेने के बाद आपको तो आर का मान भी है, दोनों आर डबल डॉट किए, ठीक है, मैंने दोनों को बराबर कर दिया। आप देखो मैंने दोनों को बराबर करा है आपस में, कर लिया बराबर। अब करने के बाद आपने देखा कि करने के बाद थीटा डबल डॉट मेरे पास एक तरफ आ गया, इसका मान मेरे पास आ गया। तो ये बात आपको पता भी कब चलेगी, ये बात पता तब चलेगी ना तब आप इसको सोल्व करोगे, ठीक है। बहुत अच्छा सवाल है, 2002 में आया हुआ सवाल है ये, ठीक है। 2002 में अलवर में सीकर यूनिवर्सिटी में ये आया हुआ सवाल, शेखावाटी में भी आया हुआ है, ठीक है भाई। तो अपन थोड़ा आगे चलते हैं और, और अपन क्वेश्चन नंबर करते हैं टेन, जो कि थोड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। तो अभी आपने देखा है मतलब सवालों की जो लैंग्वेज है आपने उसको पकड़ लिया है आराम से, और मेरे हिसाब से आप सवालों की लैंग्वेज को आराम से पकड़ सकते हो। और बस फ़र्क तो ये पड़ेगा कि थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेना आप, थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेना आप, तो मेरे हिसाब से खेल जाओगे बढ़िया, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी मेरे हिसाब से तो, जहाँ तक मुझे लगता है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर टेन आपके पास में आ गया, ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर टेन मेरे पास में है, आ, तो क्वेश्चन नंबर टेन को कैसे करेंगे देखो। क्वेश्चन नंबर टेन में आपसे बोला है कि एक छोटा मणिया कार्डियोड। अब वैसे आपको ना मतलब इसमें डायग्राम की जरूरत नहीं है, क्योंकि डायग्राम का कोई खेल ही नहीं है। आपसे बोल तो दिया, आप डायग्राम बनाओ चाहे मत बनाओ, क्योंकि डायग्राम से हमें कोई लिमिट की आवश्यकता नहीं पड़ रही है, यहाँ पे कुछ भी नहीं पड़ रहा हमें, तो हमें डायग्राम बनाना ही नहीं है इसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे बोला है कार्डियोड, तो कार्डियोड कैसा होता है, क्या होता है, उससे आपको कोई मतलब नहीं है, ठीक है। आपसे बोला है कि एक छोटा कार्डियोड आर बराबर में ए वन प्लस में कोस थीटा, आर बराबर क्या है, A one plus cos theta के रूप वाले किसी चिकने तार पर अचर चाल वी से फिसलता है। मतलब अब देखो ये तो ये तो ये कंफ्यूज करने की लैंग्वेज है, वरना आप सिंपल देख सकते हो। ये पेज नंबर वही थर्टी वन पे है, तो ये थर्टी वन पे भी है हो सकता है और उनतीस से हो सकता है, दोनों में देख लेना आप, ठीक है। तो यहाँ पे बोला आपसे कि जो v का मान है आपका वो आपका कांस्टेंट है, मतलब v का मान आप समझ गए भाई, v हमारे पास में होता है अंडर रूट में v t square plus में we are का स्क्वायर, ठीक है। ये मेरे पास क्या दे रखा है, कांस्टेंट सी दे रखा है। सवाल ने बोला है सिद्ध करो कि इसका अरीय त्वरण सदैव अचर रहता है, मतलब आपको प्रूफ करना है कि जो इसका ए आर आएगा ना वो आपका हमेशा क्या आएगा, कांस्टेंट आएगा, पहली बात, ठीक है।
और यहाँ पे कोणीय वेग मेरे पास में है और जो मेरे पास कोणीय वेग आएगा मतलब थीटा जो मेरे पास, थीटा डॉट मेरे पास में आएगा, वो मेरे पास कितना आएगा, थीटा डॉट मेरे पास से वो आएगा v upon में two A sec theta upon में टू। अब बताओ इस सवाल के अंदर आपको मतलब दिक्कत कहाँ पे आई? मैंने सवाल को पढ़ लिया, सब कुछ कर लिया और सभी का मान मेरे पास आ गया। आप देख सकते हो भाई आर का मान आपको दे रखा था, ठीक है, वी का मान आपको दे रखा है कि भाई वी टी स्क्वायर और वी आर स्क्वायर आपको कांस्टेंट पहले से दे रखे हैं, ठीक है। और उसके अलावा आपसे पूछा है कि भाई ए आर मेरे पास में, उसको आपको कांस्टेंट प्रूफ करना है। तो साफ सी बात है कि यार we, we are V T मेरे पास में बराबर सी के हैं, तो मैंने इसको फॉर्मूला यूज करा, स्क्वायर खोला, वी आर का मान आप जानते हो, वी टी का मान आप जानते हो, दोनों का मान आप जानते हो, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद अपन क्या करना है, सिंपल सी बात है भैया, आर मेरे पास, आर डॉट मेरे पास है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे आर डॉट मेरे पास में है तो सिंपल लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है। और आर वी टी मेरे पास में है तो आर थीटा डॉट, आर का मान वहाँ पे आप लिख सकते हो, वो A one plus cos theta dot मेरे पास आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। किसी को दिक्कत है, किसी को नहीं है ना, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पे अपन बात करें थोड़ा सा और, तो यहाँ पे देखो वी आर बी टी, देखो साफ सी बात है कि आप इतना तो आपको पता चल गया होगा मेरे हिसाब से कि जब भी अपन सवाल करते हैं तो जो आपको सवाल दे, सवाल में जैसे स्टार्टिंग में दे रखा है कि भाई वी है वो कांस्टेंट है, आर कांस्टेंट है, ए कांस्टेंट है, कुछ भी आपको दे रखा है, तो आपको ये तो पता है कि हंड्रेड वन परसेंट मुझे उसी को यूज में लेना है और उसी का मुझे मतलब कुछ करना है जो करना है। साफ सी बात है कि आपके पास वी दे रखा था, वी आर वी टी मेरे पास में है, और तो मेरे पास वी स्क्वायर बराबर देखो वी स्क्वायर आर भी है, वी स्क्वायर मेरे पास टी भी है, दोनों मेरे पास में है, दोनों का मान मुझे पता है भाई मान क्या होता है, तो मैंने मान यहाँ पे अब आर डॉट का जो मान है मेरे पास से ये माइनस का ए साइन थीटा, ये डॉट में थीटा डॉट कैसे आया, क्योंकि जो आपके पास में आर है ना आर, उस आर का मैंने एक बार डेरिवेटिव कर दिया, तो आप डेरिवेटिव करके देख लो भाई, यहाँ पे यहाँ पे हमारे पास वन का तो जीरो हो जाएगा और कोस का माइनस का साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है, और ये मेरे पास और थीटा का थीटा डॉट मेरे पास आ गया, बताओ। और वी टी मेरे पास में आर थीटा डॉट, आर का मान मैंने लिख दिया और थीटा डॉट मेरे पास आ गया। अब समीकरण नंबर दो से, समीकरण नंबर दो मेरे पास था वी आर और वी टी का जो दोनों का मान है मैंने रख दिया, दोनों का मैंने मान रखा, थोड़ा सोल्व करो आप इसको, सोल्व करोगे तो भैया नीचे जाके आपको क्या मिलेगा, वी स्क्वायर बराबर मिलेगा फोर, ठीक है, ए स्क्वायर, ठीक है, और थीटा डॉट का square cos square theta by two, ये आपको मिलेगा। इसको पूरे को सोल्व करोगे आप, ठीक है, पूरे को सोल्व कर दिया आपने, चलो भैया अब पूरे को सोल्व करने के बाद हमने क्या करा, उसमें से निकाला थीटा डॉट।
ठीक है? और वो आ गया मेरे पास we square upon में four A square cos square theta by में टू। और यहाँ पे देखो थीटा डॉट मेरे पास वी अपन में ये आ गया, ये मेरे पास आ गया। अब मुझे बताओ, अपन इतनी मेहनत क्यों कर रहे थे? भाई आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि इसने पूछा है कि ए आर को मुझे कांस्टेंट प्रूफ करना है आर, ठीक है? तो सिंपल सी बात है यार, मैंने ए आर का जो मान है आर डबल डॉट माइनस का आर थीटा डॉट का स्क्वायर, आर डबल डॉट का मान मेरे पास में है, आर का मान मेरे पास में है, थीटा डॉट का स्क्वायर का थीटा डॉट का मुझे मान चाहिए था, ये मैंने निकाल दिया, इसका स्क्वायर कर देना यहाँ पे, ठीक है, इसका स्क्वायर कर दो यहाँ पे, ए आर का मान आ जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पे निकालो, हमारे पास एक आर का मान कांस्टेंट आ जाएगा। बताओ भाई किसी को दिक्कत है क्या? दिक्कत है किसी को? नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं पर फटाफट से, ठीक है। और यहाँ पे ठीक है भाई, अब आगे जो सवाल है ना, पेज नंबर उनतीस हमारे पास में है, तो वो आराम से आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। पेज नंबर उनतीस पे सवाल है, एक छोटा सवाल है, वो आप कर लेना अपने हिसाब से हो जाएगा। अब चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर बारह पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह आपका आता है और क्वेश्चन नंबर बारह को सोल्व करते हैं, ठीक है। चलें भैया, तो यहाँ तक मेरे साथ जितने सवाल आए हैं उनमें किसी में भी आपको दिक्कत नहीं होगी, एक परसेंट भी मेरे हिसाब से तो। बाकी किसी को डाउट आता है तो वो कमेंट भी कर सकता है। भाई यूट्यूब पे क्लास चल रही है लाइव, ठीक है। लाइव तो क्या कहेंगे, रिकॉर्डेड ही है, लेकिन एक तरीके से लाइव ही मानो आप। तो क्लास चल रही है तो किसी को दिक्कत आती है मान लो क्लासेज में, या फिर किसी प्रकार को डाउट आता है तो वो आप मुझसे कॉन्टेक्ट भी कर सकता है, बात भी कर सकता है, और मैं उसको रिप्लाई ज़रूर कर दूंगा। और एग्ज़ाम टाइम में एक बात बताऊँ आपको, एग्ज़ाम टाइम में ये है कि जो डाउट आता है ना, डाउट को आप साइड में रखा करो और आगे बढ़ जाया करो, क्योंकि अगर आप एग्ज़ाम टाइम में आप डाउट लेके बैठे हो ना, इसका मतलब है कि आपने भाई आप डाउट रखना ही नहीं है आपको एग्ज़ाम टाइम में, क्योंकि अगर एग्ज़ाम टाइम में आप डाउट लेके बैठे रहोगे तो फिर डाउट में रह जाओगे आप। इसलिए डाउट को फेंको साइड में, जो चीज़ इंपॉर्टेंट उसको पढ़ लो। और जिन्होंने पहले से तैयारी कर रखी है ना, मतलब पहले से पढ़ रखा है, वो डाउट पूछो आराम से, कि उनमें तो कोई उनको दिक्कत नहीं है ना, क्योंकि उन्होंने पहले पढ़ रखा है, ये बात है। तो अब यहाँ पे अपना क्वेश्चन नंबर ग्यारह तो बहुत सिंपल है, आप देख लेना, दो लाइन का आंसर है, ठीक है, और आया हुआ भी नहीं है। क्वेश्चन नंबर देखो वही बात है ना, आप इंपॉर्टेंट सवाल करने का फ़ायदा कैसे है, क्योंकि आ, जितने भी सवाल अपन ने करे हैं ना, वो सारे कैसे इंपॉर्टेंट सवाल हैं, तो सारे इंपॉर्टेंट सवाल अपन ने कर लिए तो अपने आंसर आ रहे हैं, कोई दिक्कत अपने को नहीं है, बस बढ़िया है, मस्त है, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन भी हो गया, ग्यारह भी हो जाएगा, बारह करते हैं अपन, ठीक है। बारहवा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दो, ये बारहवा यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, इसको देखो ध्यान से एक बार। सवाल आपकी बुक में होगा, उसको ध्यान से पढ़ो एक बार आप मस्त तरीके से, ठीक है। और ये आपका पेज नंबर थर्टी टू पे है, आप इसको लिख लो यहाँ पे, पेज नंबर आपका है थर्टी टू।
ठीक है भाई। और हालाँकि ये एग्ज़ाम में आया हुआ है, ऐसी बात नहीं है। अजमेर राजस्थान में 2004 में अजमेर में भी आया हुआ है, जोधपुर में आया हुआ है, ऐसी बात नहीं है। सवाल को पढ़ो एक बार। सिद्ध करो कि एक बिंदु पी का बिंदु पथ, ठीक है, एक बार आप डायग्राम की तरफ देखते हुए रहो, जो डायग्राम यहाँ पे बना हुआ है और मैं जो बोल रहा हूँ उसको भी सुनते रहो। सिद्ध करो कि एक बिंदु पी का बिंदु पथ जिसके दो अचर वेग, एक तो u मेरे पास में है, एक मेरे पास v है, ठीक है, दो मेरे पास अचर वेग हैं, पहला किसी स्थिर दिशा में और दूसरा एक स्थित स्थिर बिंदु O से खींची गई त्रिज्या OP के लंबवत है, ठीक है। सांकव होगा जिसके नाभि O है तथा उत्केंद्रता U अपॉन में V है। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, यार ये सांकव क्या है, ठीक है, इसके नाभि क्या है, ये उत्केंद्रता क्या है। बात तो सही है। अब सुनो ध्यान से, इंग्लिश मीडियम वाले सुनो ध्यान से, अच्छा सवाल है, इंपॉर्टेंट सवाल है। Show that the path of a point P which process two constant velocity u and v, the first of which is in fixed direction and the other is perpendicular to its radius OP, draw from a fixed point O, is a conic whose focus is O and whose eccentricity जो भी है एसेंट्रिसिटी उत्केंद्रता U अपॉन में V है। तो यहाँ पे जो आपका सांकव है, ठीक है भाई, जो आपका सांकव है कोनिक है, उस कोनिक की जो इक्वेशन हमारे पास में है L अपॉन में R बराबर वन प्लस में E कोस थीटा होता है, ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो अब इस सवाल को पर स्टार्ट कैसे करें भाई, बच्चों के मन में सवाल तो ये रहता है ना कि यार इसको स्टार्ट कैसे किया जाए। सवाल को स्टार्ट करने का सीधा सा तरीका है। सवाल में पहले लाइन क्या बोली आपसे कि हमारे पास देखो, अब डायग्राम भी तो आपको समझ में आ गया होगा, ऐसी बात नहीं है भाई। P मेरे पास एक पॉइंट है, तो उसने क्या बोला कि जो U मेरे पास में है, ठीक है, वो तो सिंपल क्या है, मतलब आगे की तरफ है, सरल रेखा में है, और जो V हमारे पास में है वो क्या है, परपेंडिकुलर है। तो आपको पता है ये हमारे पास P पॉइंट है, तो परपेंडिकुलर तो मैं इसी प्रकार बना पाऊंगा, ठीक है। और ये मेरे पास लाइन है, ये मेरे पास थीटा है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे मैंने परपेंडिकुलर डाला है, तो यहाँ पे जो एंगल मेरे पास में आएगा, एंगल मेरे पास में आएगा वो कितना आएगा, वो एंगल मेरे पास में आएगा पाई बाय टू प्लस में थीटा, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे अगर मैं बिल्कुल परपेंडिकुलर बनाऊंगा तो पाई बाय टू बनेगा, ठीक है। और यहाँ पे जो ये एक्स्ट्रा एंगल थीटा मेरे पास में है ये अलग से है।
साफ़ सी बात है कि अगर मैं यहाँ पे यू मेरे पास में है, अगर मैं यू के कंपोनेंट डिवाइड करूँ यहाँ पे, बात ध्यान सुनो, अगर मैं यू के यहाँ पे कंपोनेंट डिवाइड करता हूँ तो यहाँ पे आप देखो आ, बेस के साथ साथ में आपका you cos theta बन जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आप देखो कि परपेंडिकुलर, और कल मैंने आपको समझाया था कि भाई यहाँ पे जिसके साथ में आपका जो एंगल बनेगा ना, एंगल बनेगा, जिसके साथ आपका एंगल बनेगा उसके साथ में हमेशा क्या बनेगा, आपका कोस थीटा बनेगा। बात समझ में आ रही है आप सभी को? अरे भैया बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? ठीक है। तो यहाँ पे अब देखो वी आर बराबर, यानी कि जो वी आर आपका रेडियल है वो हमारे पास में कितना है, you cos theta, दिख गया आपको, you cos theta, समीकरण नंबर एक। और वी टी बराबर यानी कि परपेंडिकुलर ट्रांसपोज क्या है, एक तो हमारे पास वी है ही पहले से, प्लस में यू कोस और पाई बाई टू प्लस में आपका थीटा आ गया। अब यहाँ पे बहुत सारे बच्चों को ना डाउट आता है कंपोनेंट तोड़ने में कि सर कंपोनेंट कैसे तोड़ेंगे, वो कैसे करेंगे। भाई मैंने आपसे क्या कहा, भाई ध्यान सुनो ध्यान से, क्योंकि अब ये Revision classes है, इसके बाद में आपका जो डाउट है वो डाउट ही बना रहेगा, वो फिर बाद में कभी भी क्लियर नहीं हो पाएगा। ये तो आपकी फिर भूल है, अभी भी नहीं समझोगे तो फिर समझ जाओ, फिर आपसे कुछ नहीं होगा। भाई मैंने आपसे क्या कहा कि भाई ये मेरे पास में, भाई ये आपको डायग्राम जो है ना वो थोड़ा सा मुझे अधूरा लग रहा है। इस डायग्राम को अगर मैं पूरा करूँ तो यहाँ पे मैं कर सकता हूँ। देखो भाई ये डायग्राम आपका इस प्रकार बनेगा, मैं इसको थोड़ा सा इस प्रकार से बीच में एक लाइन भी खींच दूँ यहाँ पे, पेन क्यों नहीं चल रहा भाई, देखो यहाँ पे अगर मैं बीच में एक लाइन खींच दूँ इस प्रकार से परपेंडिकुलर, तो आपने देखा कि भाई ये मेरे पास परपेंडिकुलर बन रहा है एकदम, ठीक है, और ये भी आपका एक परपेंडिकुलर ही है, ठीक है, और यहाँ पे इस प्रकार एक सीधी लाइन भी खींची है मैंने, तो यहाँ पे एंगल बना थीटा, ठीक है, ये तो आपका परपेंडिकुलर है ही, और ये जो एंगल बनेगा ये भी आपका थीटा बनेगा, ठीक है, ये आपका वी है, ठीक है, बात सही है। अब मैंने क्या करा, कंपोनेंट डिवाइड करे, भाई साफ सी बात है कि ये मेरी रेखा जो है ना यही पे, मतलब आगे जो आपका कंपोनेंट है ये आपका कंपोनेंट पी है, साफ सी बात है कंपोनेंट पी आपका आगे की तरफ जाएगा, तो मान लीजिए कि इसकी वेलोसिटी हमारे पास में यू है, इसमें मतलब लीनियर में, रेखिक में, और आपकी जो परपेंडिकुलर होगी वो आपकी होगी वी, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये जो पार्टिकल आपका है ये आगे की तरफ गया यू, तो मैंने इसके रेस्पेक्ट में, मतलब ये आपका बेस है, इसके रेस्पेक्ट में मैंने यहाँ पे कंपोनेंट तोड़ा, तो ये कितना आ गया मेरे पास, ये आ गया मेरे पास you cos theta, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो एंगल मेरे पास में था वो कितना था, थीटा मेरे पास एंगल था, ठीक है। तो अब मैंने यहाँ पे थीटा एंगल के हिसाब से, ये मेरे पास थीटा बन रहा है, इस थीटा एंगल के हिसाब से मैंने कंपोनेंट तोड़ा, तो यहाँ पे मैंने देखा कि बेस के साथ में मेरे पास में कोस थीटा आ गया है। लेकिन अब बच्चे क्या कहेंगे, सर आपने ये जो कंपोनेंट है इसके रेस्पेक्ट में जब आपने तोड़ा तोड़ा है तो ये पे कोस थीटा आ गया। लेकिन जब यहाँ पे आप इसके कम रेस्पेक्ट में तोड़ रहे हो ना तो ये तो आपका परपेंडिकुलर है ना तो इसका तो आपका आना चाहिए मतलब अगर आप यू के रेस्पेक्ट में, भाई यू के रेस्पेक्ट में ही मैं कंपोनेंट तोड़ूँगा तो यहाँ पे तो you sine theta आना चाहिए, जबकि आप यहाँ पे कंपोनेंट बता रही हो you cos theta sir कोस नहीं 90 प्लस में थीटा। तो अब मेरी बात ध्यान सुनना, पहली बात तो मैं जो कंपोनेंट तोड़ रहा हूँ वो तोड़ रहा हूँ मैं यू के रेस्पेक्ट में, ठीक है। तो अगर मैं यू के रेस्पेक्ट में कंपोनेंट तोड़ूँगा तो वो कितना आ गया मेरे पास, ये आ गया आ, यू आ गया मेरे पास, ठीक है। फिर बात आती है कोस और साइन की, कोस और साइन की। तो मैंने आपसे क्या कहा था कि जहाँ पर आपका थीटा बनेगा, जैसे मान लीजिए थीटा बन रहा है आपका, ठीक है। अब अगर मुझे यहाँ पे मुझे कंपोनेंट तोड़ने हैं, ठीक है, तो अब इसके रेस्पेक्ट में मुझे कंपोनेंट तोड़ूँगा तो यहाँ पे भाई दो तरीके से कंपोनेंट तोड़ सकते हैं अपन, आपको पता है। तो यहाँ पे अगर मैं देखा जाए तो आपके जो कंपोनेंट हैं वो भी परपेंडिकुलर के हिसाब से ही मतलब तोड़े जाते हैं। तो ये आपका जो परपेंडिकुलर है, ये आपका यू है, तो यहाँ पे आपका ये थीटा बनेगा। इस थीटा के रेस्पेक्ट में, इस थीटा के रेस्पेक्ट में अगर मैं इसके कंपोनेंट तोड़ूँगा तो ये बनेगा you cos 90 plus में थीटा, क्या बनेगा 90 प्लस में थीटा। लेकिन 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 भाई ये तो आपका परपेंडिकुलर है, लेकिन अगर मैं ये मतलब ये जो सीधी रेखा है, ये सीधी रेखा है यहाँ पे, मतलब इसके जस्ट साइड में सामने, ठीक है, इस प्रकार है ना यहाँ पे, तो ये अगर इसके रेस्पेक्ट में अगर मैं कंपोनेंट तोड़ूँगा तो ये बन जाएगा आपका you sign मतलब थीटा, ये बनेगा साइन। बात समझ में आ रही है आपके? तो आप सीधा सा सीख लो, ज़्यादा भी आपको समझ में नहीं आ रहा है, मतलब आपको दिक्कत आ रही है या फिर कोई दिक्कत आपको है। यहाँ पे क्लास चलते हुए मतलब एक घंटा ग्यारह मिनट हो गई है, तो क्लास लेने से कोई मतलब नहीं है, मॉर्निंग में क्लास ले लेना, यूट्यूब पे भी आ जाएगी क्लास, ऐसी बात नहीं है, तब आप क्लास ले लेना, ठीक है। तो मैंने क्या कहा आपसे, मैंने आपसे एक ही बात कही है कि कंपोनेंट तोड़ने में ज़्यादा डिफिकल्ट महसूस नहीं होनी चाहिए। मैं यहाँ पे ये जो यू है, इस यू के रेस्पेक्ट में कंपोनेंट तोड़ूँगा, तो यहाँ पे मैंने थीटा के रेस्पेक्ट में कंपोनेंट तोड़ा तो मेरे पास you cos theta आ गया, ठीक है। अब अब मुझे एक बात बताओ, अगर ये जो मैंने परपेंडिकुलर यहाँ पे बनाया है ना, ये परपेंडिकुलर, इस परपेंडिकुलर के रेस्पेक्ट में अगर मैं कंपोनेंट तोड़ता तो मेरे पास बनता you sine theta, लेकिन मुझे इसका तोड़ना ही नहीं है, मुझे चाहिए यू का और मुझे वी का चाहिए, बस सही है, समझ रहे हो ना आप? तो मुझे यू का और वी का चाहिए, तो मैं वी का यहाँ पे कंपोनेंट तोड़ूँगा तो u cos pi by two plus में थीटा। बताओ किसी को कोई दिक्कत मेरे हिसाब से नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलो भाई आगे चलते हैं। तो we are मेरे पास कितना आ गया, you cos theta.
वी टी मेरे पास कितना है? वी भी है साथ में और प्लस में you cos theta भी है। कोस मतलब पाई बाई टू प्लस में थीटा भी है, ठीक है। बाकी यहाँ पे आप देखो cos pi by two plus में थीटा क्या होता है? साइन थीटा होता है, वो आपको पता है। तो वी टी बराबर मेरे पास कितना आ गया? वी माइनस का you sine theta. अब यहाँ पे वी आर बराबर कितना आ गया हमारे पास में? R dot u cos theta, d r upon d t u cos theta, समीकरण नंबर तीन, ठीक है। और यहाँ पे आप देखो आर थीटा डॉट बराबर में कितना है? वी माइनस का you sine theta. ये हमारे पास में क्या होता है? वी टी होता है। भाई फॉर्मूला याद नहीं होगा तो फिर कुछ भी पता नहीं चल पाएगा। वी टी का फॉर्मूला होता है आर थीटा डॉट, ठीक है, या फिर आप बोल दो वी माइनस का you sine theta, ये फॉर्मूला भी आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ पे आर सिंपल थीटा डॉट को मैं लिख सकता हूँ d theta upon d t बराबर में क्या है? वी माइनस का you sine theta, समीकरण नंबर चार। समीकरण नंबर तीन देखो, समीकरण नंबर चार को देखो आप एक बार। तीन में मैंने चार का भाग लगा दिया, लगा दिया भैया भाग, डी आर अपॉन में d t, R d T upon d t हमारे पास में डी आर अपॉन में are, you cos theta upon में वी माइनस का you sine theta, और ये you cos theta मेरे पास मतलब जो भी कटेगा बनेगा वो आप देख लेना अपने हिसाब से बन जाएगा, मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, किसी भी प्रकार की दिक्कत महसूस नहीं होनी चाहिए आपको, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा आगे चलता हूँ भैया, ये मेरे पास इंटीग्रेशन आ जाएगा लॉग आर, आर का मान मेरे पास आ गया, ठीक है, सी अपॉन में वी माइनस का you sine theta, आगे थोड़ा सोल्व किया मैंने, ठीक है, ये मेरे पास कितना आ गया? सी वी अपॉन में आर वन प्लस का ये मेरे पास आ गया। तो आपने, मैंने आपसे क्या कहा था कि जो सांकव का समीकरण होता है वो एल अपॉन में आर वन प्लस में ई और डॉट में क्या होता है कोस थीटा। तो उसी प्रकार का ये आपको इक्वेशन दिख रही है, क्या दिख रही है, आपका सवाल बन गया। लेकिन अब एक बात बताओ भाई, सबसे बड़ी बात तो इस सवाल के अंदर था क्या? इस सवाल के अंदर सबसे बड़ी बात जो थी ना वो थी आपकी मतलब लैंग्वेज का खेल था। क्या था? लैंग्वेज। बात समझ में आई आपको? मतलब लैंग्वेज ऐसी थी आपकी आ, कि पहली बार सवाल पढ़ोगे तो शायद समझ में नहीं आएगा आपके। उसके बाद आप एक एक चीज़ को लिखो, पढ़ो, क्या करना है, ठीक है। अब ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए पहले से एक्स्ट्रा में, तभी जाके आप काम कर सकते हो, आगे नहीं तो नहीं कर सकते। ये बात है, फिक्स बात है ये। थोड़ा सा और आगे चल लेते हैं, क्या दिक्कत है। समय का नंबर आपका ये तेरह, इक्वेशन नंबर तेरह हमारे पास में, इक्वेशन नहीं क्वेश्चन नंबर तेरह। अब क्वेश्चन नंबर तेरह आपके पास में है, वही पेज नंबर थर्टी की बात बोल रही है, लेकिन पेज नंबर थर्टी नहीं है, ये पेज नंबर आपका थर्टी टू है। देख लेना आपके हिसाब से बुक में जहाँ मिले आपको देख लेना।
तो पेज नंबर थर्टीन में लिखा हुआ है साफ़ साफ़ सवाल क्या बोला है कि भाई एक समतल वक्र में किसी गतिमान कण के त्वरण को ऐसे दो घटकों में विभाजित किया जाता है। ठीक है मतलब यहाँ पे बात किसकी हो रही है? त्वरण की बात हो रही है। यहाँ पे जो बात हो रही है वो त्वरण की बात हो रही है भैया। ठीक है तो यहाँ पे एक समतल वक्र में किसी गतिमान कण के त्वरण को दो ऐसे घटकों में बांटा जाता है कि उनमें से एक प्रारंभिक रेखा के समांतर तथा दूसरा ध्रुवांतर रेखा की दिशा में है तो सिद्ध करो कि वे निम्न भाग होंगे। एक बार सवाल को देखने तो यार सवाल यही है कि दूसरा है। भाई सवाल तो यही है, ठीक है? सवाल आपका यही है यही है सवाल, ठीक है? सवाल से क्या सवाल में आपसे क्या बोला गया है? देखो, सवाल में सिंपल बात आपसे बोली है कि यदि समतल वक्र में किसी कण के, क्योंकि मैं यहाँ पे सवाल इसलिए चेक कर रहा हूँ क्योंकि अगर मान लो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो गया और बच्चे ने कोई सवाल मान लीजिए इसे रट लिया, कुछ कर लिया तो उस कंडीशन में फिर दिक्कत हो जाएगी मेरे लिए भी, <laughs> ठीक है? तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको खुद को ध्यान रखना पड़ेगा कि सवाल कौन सा है, सवाल के हिसाब से आपको करना पड़ेगा सारा काम। तो आपसे क्या बोला गया था कि भैया हमारे पास में एक समतल वक्र में किसी गतिमान करने दो घटक है हमारे पास में किसके, त्वरण के, ठीक है? तो मैंने बता दिया भाई एक घटक तो आपका ये रहा, ठीक है, एक आपका ये रहा। मतलब यहाँ पे अगर देखा जाए तो आप भाई आपका कोई कंपोनेंट है, यहाँ पे मैंने उसको आगे की तरफ़ भेजा इस तरफ़ से, तो आप देख सकते हो कि एक वो आगे की तरफ़ जाएगा, एक उसका परपेंडिकुलर, मतलब दो प्रकार से आ, इसके जो कंपोनेंट डिवाइड होते हैं। भाई एक तो आपका लीनियर मोशन करेगा, हिसाब से बात है, ठीक है। आपने बॉल को बिल्कुल ज़मीन के टच होते हुए आगे की तरफ़ भेजा तो वो कौन सी मोशन होगी, आपकी लीनियर मोशन होगी। लेकिन अगर आपने बॉल को बिल्कुल परपेंडिकुलर ऊपर की तरफ़ फेंका, तो दो प्रकार से मैंने मोशन करवाई, एक तो परपेंडिकुलर और एक आपकी लीनियर मोशन, दो प्रकार से आपके कंपोनेंट डिवाइड कर दिए मैंने। कौन कौन से देखो, एक तो हमारे पास एस कोस थीटा, एक है हमारे पास में एस कोस नाइन्टी प्लस थीटा। अब कंपोनेंट कैसे तोड़े हैं वो फिर दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए, ठीक है, ठीक है ना, किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए उसमें। अब मैं यहाँ पे आगे चलूँ थोड़ा सा, डायग्राम बोला है आपसे कि भाई ए आर का जो मान है, ठीक है, मतलब आप देखो यहाँ पे बोला गया है कि उसमें एक प्रारंभिक रेखा के समांतर तथा दूसरा ध्रुवांतर रेखा की दिशा में होगा, ठीक है। भाई एक तो हमारे पास हम प्रारंभिक रेखा के समांतर, तो ये प्रारंभिक रेखा के समांतर हो गया, ठीक है, और दूसरा आपका ध्रुवांतर रेखा की दिशा में होगा, और दूसरा आपका ध्रुवांतर रेखा हमारे पास में जो रेडियस वेक्टर हमारे पास में है, ठीक है, उसके मतलब बराबर मतलब बराबर में होगा, ठीक है। तो सिद्ध कीजिए कि वो, वो निम्न प्रकार से होंगे, तो ये आपको इसका आंसर प्रूफ करना है। तो यहाँ पे आपसे बोला है कि जो हमारे पास में ए आर है, ये हमारे पास में जो ए आर है वो क्या है, आर प्लस में एस कोस थीटा, मतलब रेडियल एक्सेलरेशन। आपको पता है तो ये यहाँ पे हमारे पास में ये आर है, ये आर के साथ साथ में क्या है हमारे पास में एस कोस थीटा भी तो है साथ साथ में, जोड़ दिया दोनों को। ए टी हमारे पास में परपेंडिकुलर की बात कर रहा हूँ, देखो S cos ninety plus theta मेरे पास में है, ठीक है, और कोस मेरे पास में है तो नाइन्टी प्लस थीटा हमारे पास में क्या हो गया, माइनस का S nine sine ninety plus sine theta मेरे पास। समीकरण नंबर एक, समीकरण नंबर दो, ए टी मेरे पास में है। ए टी का ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, वन अपॉन में R D upon D T R square theta. ये मैंने बोला था आपको याद करने के लिए, नहीं याद है तो फिर दिक्कत हो जाएगी आपको। ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। बराबर मैंने किया इसको, ठीक है भाई। एस बराबर मेरे पास कितना आ गया, माइनस का one upon R sine theta dot में D upon D T R square D theta upon में। अब ये मेरे पास एस बराबर फॉर्मूला आ गया है, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे ए आर बराबर फॉर्मूला क्या होता है, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। आर का मान आपके पास में देखो ये मेरे पास आर प्लस में एस कोस थीटा, मतलब यहाँ पे ए आर का जो मान है ऊपर कितना है, आर प्लस में एस कोस थीटा, तो मैं उसको बराबर कर दूंगा दोनों को, दोनों को मैंने बराबर कर दिया, ये मैंने लिखा, इसको मैंने इस प्रकार खोल के लिख दिया। आर बराबर जो मेरे पास फॉर्मूला आया है आप देखो D square R upon D T square minus का R D theta upon D T square minus का एस कोस थीटा। अब एस कोस थीटा जो मेरे पास में है, वहाँ पे जो एस आपका है उस एस का मान मैंने निकाल रखा है, तो आप देख सकते हो आराम से, ये आपका आंसर आ गया। अब आप एक बार बुक में देखना, यही आपको आंसर मिलेगा। तो अब ये वही बात है ना कि जब तक आप सवाल को पढ़ोगे नहीं, करोगे नहीं, तो आपको पता कैसे चलेगा। अब आंसर एक पेज का है, लेकिन वही बात है, लैंग्वेज इतनी खतरनाक थी कि पहली बार में तो बच्चों को हवा ही नहीं लगेगी सवाल की, पहली बार में तो हवा ही नहीं लगेगी, ये बात है, ठीक है। अब थोड़ा सा मैं आगे चलता हूँ और इसको मतलब क्वेश्चन नंबर यहाँ पे इसका फोर्टीन है, उसको भी कर लेते हैं भाई, टाइम आपके पास में है, कर लेते हैं फटाफट से, क्या दिक्कत है। यहाँ पे मतलब देखो इसमें काफ़ी सारे सवाल हैं और ये अपने आ, किस में है, ये आते हैं अपने एग्जाम्पल, ठीक है। मतलब अपने पास में जो ये एक्सरसाइज फर्स्ट वाली है ना, ए वाली एक्सरसाइज, जिसके अंदर आपके टेंजेंट वाले आएंगे, ठीक है, मतलब जो अपने अरीय वेग अरीय त्वरण हमारे पास में आएगा। उसके बाद में जो सेकंड आपकी एक्सरसाइज है, ठीक है, उसमें स्पर्श रेखीय अभिलंबिक जो वेग है वो आएगा आपका, और उसके रिलेटेड आपके जितने भी सवाल हैं सारे उसी के सवाल, ठीक है। तो वैसे देखा जाए तो ज़्यादा बड़ा ये चैप्टर नहीं है compare to unit number third. Unit number तो थर्ड हमारे पास में चैप्टर था, वो भी काफ़ी बड़ा चैप्टर था। कि मैं देख रहा हूँ एक बार कितना मैटर बचा हुआ है <laughs> उसके हिसाब से मैं रिवीजन करवाऊँ, ठीक है। तो ज़्यादा बड़ा मैटर तो मुझे लग नहीं रहा वैसे, तो बात नहीं है।
क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे फोर्टीन आ गया। फोर्टीन और फिफ्टीन दोनों कर लेते हैं अपन फटाफट से। ठीक है, उसके बाद में फिर अपन कल पढ़ेंगे। ठीक है, फोर्टीन को करते हैं अपन एक बार कवर। क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टीन है, एक बार चेक करो सारे बच्चे। और पेज नंबर वैसे तो ये थर्टी टू पे है, थर्टी टू देख लेना आप अपने हिसाब से। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं? अब देखो मेरे बात सुनो, डायग्राम यहाँ बना दिया, वैसे डायग्राम की कोई आवश्यकता नहीं है। एक सीधा व चिकना ट्यूब अपने एक स्तर सिरे के सापेक्ष एक समान कोणीय वेग डब्लू से किसी क्षैतिज तल में घूमता है। मतलब आपसे क्या बोला गया है कि हमारे पास में एक क्या है, एक पाइप है। क्या है, एक पाइप, ठीक है ना, एक चिकना ट्यूब है मान लो, और वो एक सिरे के सापेक्ष, मतलब ये आपका एक पाइप है और यहाँ पे एक अपना एक एंगल बना लिया अपन ने, तो इस एंगल के रेस्पेक्ट में क्या करेगा, घूमेगा। ठीक है, मतलब आप ये मान लो कि भाई ये हमारे पास में एक एंगल है सिंपल, और ये इसके रेस्पेक्ट में मान लो किस प्रकार से घूम रहा है, चारों तरफ, आगे की तरफ जा रहा है, पीछे तरफ जा रहा है, ठीक है, इस प्रकार से रोटेट कर रहा है। हालाँकि इस मैकेनिज्म का इसमें कोई भी फर्क नहीं है, इसका कोई भी मतलब नहीं है यहाँ पे, बस सिंपल आपको तो लैंग्वेज को समझना है, बस खत्म। तो यहाँ पे देखो ये एक समान कोणीय वेग, तो कोणीय वेग आ गया आपके पास में, मतलब थीटा डॉट जो हमारे पास में क्या है वो अपना कांस्टेंट आ गया। ठीक है, उसके बाद में क्या बोला है कि यदि शून्य समय पर, ठीक है, यदि टी बराबर जीरो पर इसके अंदर एक कण स्थिर सिरे से ए दूरी पर हो, तो ट्यूब के सहारे वी वेग से चल रहा हो, तो सिद्ध करो कि टी समय पर उसकी दूरी जो है वो हमारे पास में ए कोस ओमेगा टी प्लस में V upon W sine omega T. मैं एक बात आपको लिख के दे रहा हूँ, मैं आपसे बोल रहा हूँ कि लिख के दे सकता हूँ एक बात को, और वो कौन सी बात है, ये सवाल जो है ना, सवाल आप कितना ही पढ़ लो, लैंग्वेज आप कितनी पढ़ लो, लेकिन जब तक आपको ओरिजिनलिटी में ना इसका आंसर पता नहीं रहेगा ना कि इसमें करना क्या है आगे, आप सवाल को नहीं कर सकते। साफ साफ कह रहा हूँ आपसे, मतलब सवाल को आप कितना ही समझ लो, सवाल आप खूब समझो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब तक आपको ओरिजिनलिटी में हाँ भाई ये पता नहीं चलेगा ना कि सवाल के अंदर आपको आगे क्या करना है क्या नहीं करना, फिर आप नहीं कर पाओगे सवाल को, आप नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि आप खुद सोचो ना एक बार, देखो यहाँ पे मैंने थीटा डॉट लिखा, ये मेरे पास कांस्टेंट है, ठीक है, तो यहाँ पे ए आर बराबर क्या है मेरे पास जीरो है, ये मैं लिख सकता हूँ इतना, लेकिन उसके बाद में जैसे ए आर बराबर मेरे पास इतना आ गया, इसको मैंने ओपन कर दिया, ओपन करने के बाद में अब मैंने इसमें डेरिवेटिव फॉर्म लगा दिया, फिर मैंने इसमें वही आपका जो सेकेंड वाला काम था एफ डी बराबर डी स्क्वायर माइनस का ओमेगा स्क्वायर कर दिया, एफ एम बराबर जीरो, एम का मान निकाल दिया प्लस माइनस का डब्लू। तो अभी सोचो कि ये काम अपन ने क्यों करा, अभी तक अपन ने ये काम किसी और सवाल में क्यों नहीं करा।
ये भी तो एक सिंपल सवाल होता है ना कि भाई यहाँ पे ये जो काम मैंने अभी करा, कौन सा, मतलब मैंने एफ डी बराबर में डी स्क्वायर माइनस का ओमेगा स्क्वायर मैंने बनाया, ठीक है। उसके बाद में जो मैंने काम अभी यहाँ पे करा, ये काम मैंने और क्वेश्चन में क्यों नहीं करा, इसी क्वेश्चन में क्यों कर रहा हूँ मैं? क्योंकि सारे सवाल जो है ना फिक्स हैं, सभी का आंसर जो है आपको एक तरीके से याद ही करना पड़ेगा। लेकिन अब मैं ये वर्ड यूज नहीं करूंगा याद करने वाला, क्यों? क्योंकि अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ भाई, एक काम यहाँ पे सवाल जो है ना वो बटा हुआ है भाई। पहली बात तो है कि लगभग तीस परसेंट जो काम है वो समझने का है कि भाई सवाल को समझो और उसमें करना क्या है उसको लिख लो। सेकंड चीज़ आती है कि यार सवाल को समझने के बाद भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसके अंदर अपन को करनी पड़ती है। लगभग ये मान लो कि लगभग चालीस परसेंट पार्ट ऐसा है जो आपको अंदर से याद ही करना पड़ेगा वो पोर्शन। जैसे अब यहाँ पे ये वाला पोर्शन है, ये लगभग आपको बिना प्रैक्टिस के पता नहीं चलेगा इसमें क्या करना है क्या नहीं करना, कैसे करना है आगे। तो ये बिना प्रैक्टिस के तो पॉसिबल नहीं है। और एक बार नहीं, कम से कम तीन से चार बार आप जब इसको प्रैक्टिस कर लोगे ना, तब आपको जरूर पता चल जाएगा कि इसके अंदर करना क्या है। उससे पहले तो आपको नहीं पता चलेगा, ठीक है। अरबाज खान जी कह रहे हैं कि सर वाह सर मौज कर दी खतई। <laughs> अरे मौज करने का यार टाइम मिल रहा है, कर लेते हैं। नहीं तो फिर वही बात है, बच्चों से मैंने बोल दिया था भाई क्लास Revision क्लास आएगी आएगी आएगी। अब बच्चे मेरी <laughs> मेरे से बोल रहे हैं कि सर Revision क्लास कहाँ है, आपने डाली नहीं। तो मैंने देखा यार वही बात है, बच्चों के साथ धोखा नहीं होना चाहिए। नहीं तो मैं तो मना कर देता, मैं बोल देता कि यार Revision क्लास क्या करोगे, मैंने पढ़ा रखा है वैसे तो, भाई क्लास तो है ना आपके पास में, अब रिवीजन से क्या मतलब है। लेकिन Revision क्लास इंपॉर्टेंट है। तो मैंने क्या कहा आपसे कि लगभग ही जो है ना, जो आपके दिमाग में साइकोलॉजी बैठी हुई है डायनेमिक्स को लेकर, बच्चे क्या सोच रहे हैं, नाइन्टी परसेंट बच्चे क्या सोच रहे हैं कि जैसे वो कॉम्प्लेक्स पढ़ रहे हैं, जैसे वो एल्जेब्रा पढ़ रहे हैं कि यार वैसे पढ़ के दिए आएंगे एग्जाम, पॉसिबल ही नहीं होगा, पॉसिबल ही नहीं होगा। मैं क्या कह रहा हूँ, पॉसिबल ही नहीं होगा। इसमें जब तक आप एक सवाल को तीन से चार बार नहीं देखोगे ना, तब तक वो सवाल आपसे पूरा नहीं हो पाएगा, उसका आंसर नहीं आ पाएगा। बस भाई बस। अरबाज खान जी कह रहे हैं कि सर आप जैसे टीचरों की ज़रूरत है देश को, प्राउड ऑफ यू, धन्यवाद। ठीक है, हमें मोटिवेट करने के लिए रात को बारह बजे, ठीक है, बारह क्या एक ही बज गया, चलो ठीक है, ये मैंने कर दिया, बता दिया। अब बताओ इसमें मैं क्या बताऊं। अगर आप सवाल पढ़ लेते हो, सवाल को पढ़ने के बाद में इसमें क्या हो रहा है ये सब कुछ आपको क्या करना पड़ेगा, एक तरीके से सिस्टमेटिक है तो वो सब कुछ आपको पता खुद चलना पड़ेगा। बाकी इसमें देख लो आप इसमें क्या करा है, उसके बाद में फिर यहाँ पे देखो, यहाँ पे sine omega t cos omega t ये किस प्रकार यहाँ पे यूज होंगे, समीकरण को मैं जोड़ा, उसके उसके बाद मैंने यहाँ पे ई ओमेगा टी मैंने बनाया, फिर माइनस का बनाया। अब वही बात है ना, आपको सर क्यों बनाया, क्योंकि इसकी रिक्वायरमेंट हमें महसूस होगी।
इसकी रिक्वायरमेंट हमें महसूस होगी। तो यहाँ पे आप देख लो आर का मान, फिर आगे जा, आगे जाके जब आप इसका लिखोगे मान पूरा, ठीक है। वैसे यार सवाल आने के चांस मेरे को लग रहे हैं ज़ीरो, ज़ीरो परसेंट सवाल आने के चांस लग रहे हैं, आप देख लेना अपने हिसाब से अगर आप करो तो, ठीक है। सॉल्यूशन करवा रखा है, समझ में भी आपको आ गया होगा मेरे हिसाब से, नहीं आया हो तो कोई बात नहीं है, क्योंकि यार सवाल जो है ना वो अगर कोई अच्छा सवाल हो, बढ़िया सवाल हो तो कराएँ भी। अब ये पता नहीं कचरा सवाल है, कौन सी तो लैंग्वेज दे रखी है, ना तो बच्चे के समझ में आए ना टीचर के समझ में आए, ये कौन सी लैंग्वेज हो गई यार। तो इसलिए ऐसे सवालों को जो एवरेज बच्चे हैं और जो मीडियम बच्चे हैं और जो कमज़ोर बच्चे हैं उनको छोड़ देना है। सवाल मैं मना कर रहा हूँ पहले ही, छोड़ दो इन सवालों को। और जो इंटेलिजेंट बच्चे हैं, अच्छे बच्चे हैं, मतलब जिनका कैचअप पावर अच्छा है, वो ज़रूर से ज़रूर कर लेना, और वो तो मेरे बिना समझाए भी कर सकते हैं, ठीक है। अब सवाल नंबर यहाँ पे पंद्रह भी है, पंद्रहवा भी सवाल ऐसा ही है, कचरा सवाल है, पढ़ लेते हैं एक बार। लेकिन भाई ए लंबाई का एक सीधी और चिकनी छड़ आपके पास में है और छड़ के एक सिरे से ओ डी दूरी पर, मतलब ये हमारे पास में ये ओ है और डी दूरी पर, बीच की दूरी हमारे पास डी है, और एक छल्ला है विराम अवस्था में, छड़ को अचानक क्षितितल में ओ सिरे के सापेक्ष अचर केंद्र कोणीय वेग से घुमाया जाता है। मतलब यहाँ पे आपके पास में क्या है भाई, आपके पास टी बराबर जीरो, आर बराबर दिया हुआ है, डी बराबर दिया हुआ है, ठीक है। मैं क्या कह रहा हूँ, अब देखो ये, अब ये बच्चे को कहाँ से पता चलेगी, बताओ ये बात, बच्चे को ये बात कहाँ से पता चलेगी, ठीक है। इसलिए वही बात है, अभी हमारे पास देखो आर बराबर में A cos omega T, B sine omega T, अभी जस्ट जो पीछे सवाल किया था उसी का यहाँ पे लॉजिक काम में ले लिया अपन ने। तो ये सवाल है ना, मतलब ऐसे सवाल हैं कि जो शायद एग्जाम में आने के चांस ही नहीं रखते ये, ठीक है। चौदहवा और पंद्रह सवाल है, अगर कोई बच्चा छोड़ना चाहता है छोड़ सकता है आराम से, मैं मना नहीं करूंगा। और जो इंटेलिजेंट बच्चे वो कर सकते हैं सवाल को, ठीक है। मैं नहीं करवा रहा इसको क्योंकि कोई काम का नहीं है, कोई काम का नहीं है सवाल, आने का मतलब ही नहीं है, एग्जामिनर देगा ही नहीं इसको यार, ठीक है। और बाकी फिर आगे सवाल इंपॉर्टेंट है, अच्छे सवाल हैं जो कि एग्जाम में आए हुए हैं, जैसे एग्जाम्पल नंबर फाइव हो गया, सेवन हो गया, एट हो गया, इन सवालों को अपन आगे करेंगे, कल करेंगे, ठीक है, क्योंकि काफ़ी हो गया अब। और बाकी कल अपन क्या करेंगे, कल पूरी संभावना है आराम से अपन इसमें जिसका पहला पार्ट है उसको कवर कर लेंगे आराम से, पहला पार्ट, ठीक है, पहले पार्ट को पूरा कवर हो जाएगा, बड़े क्वेश्चन एग्जाम्पल हो जाएंगे। उसके बाद में एक लेक्चर और लगेगा जिसमें अपना जिसका सेकंड पार्ट है, स्पर्श रेखीय, टेंजेंशियल एंड नॉर्मल वेलोसिटी, उसको भी कवर कर देंगे। आपकी पहली यूनिट खत्म। और दूसरी जो यूनिट है ना वो तो इतनी छोटी है कि दो लेक्चर में ख़त्म हो जाएगी। दूसरी जो यूनिट है वो इतनी छोटी है, इतनी आसान है कि वो दो लेक्चर में आपकी ख़त्म हो जाएगी। और तीसरी का रिवीजन मैंने करवा दिया है, तो तीसरी का रिवीजन मुझे करवाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उसका तो Revision क्लास भी और दोनों मैंने सेम करवाया है।
भाई यहाँ पे कृष्णकांत शर्मा जी कह रहे हैं सर मैं Revision क्लास ले लूँ। बिल्कुल भैया, अगर आप Revision क्लास ले लेते हो ना, मैं गारंटी दे रहा हूँ फिजिक्स में, मैथ में, दोनों में जो Revision क्लास का जो फोल्डर आपके एप्लीकेशन में बना हुआ है, आप केवल उसी को पढ़ते रहो। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उन Revision क्लास को एक बार देखते हो, दो बार देखते हो, तीन बार देखते हो। आपके पास जितना टाइम बचा हुआ है, मतलब आप दिन में दस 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 घंटे, बारह बारह घंटे, पंद्रह पंद्रह घंटे आप पढ़ाई करते हो और उन Revision classes को बार बार लेते हो, मैं दावे के साथ में कह सकता हूँ हंड्रेड वन परसेंट जो आपके पास में पाँच दिन बचे हुए ना, इन पाँच दिनों के अंदर आप सेवेंटी प्लस का स्कोर खड़ा कर दोगे। लेकिन अब वही कॉन्फिडेंस में बीच में वीडियो की बात कर रहा था कि जब आप में खुद में कॉन्फिडेंस रहेगा कि यार मैं कर सकता हूँ, पाँच दिन बचे हुए हैं, पाँच दिन भी खूब होते हैं, तो आप पढ़ाई कर सकते हो आराम से। मेरे हिसाब से तो पाँच दिन बहुत होते हैं आपके लिए, बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो बाकी आप देख लो अपने हिसाब से, अपने अकॉर्डिंग देखो क्या करना है क्या नहीं करना है, सब कुछ आपके ऊपर है, ठीक है। बाकी Revision क्लास में अपने रेस्पॉन्सिबिलिटी पूरी कर रहा हूँ, Revision क्लास में आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ, ठीक है। और आपको कोई और डाउट आता है पूछो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। सजेशन जो भी पूछना है पूछो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, और मस्त होकर पढ़ाई करो, ठीक है। तो बाकी अब एग्जाम्पल इसके हैं और जो क्वेश्चन अपन करेंगे, और बाकी अपन मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। धन्यवाद।